तो आज हम लोग एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। पिछला चैप्टर हमने पढ़ा था जल संसाधन और इस चैप्टर का नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। और ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये कहना चाहूँगा कि जो ऊर्जा है यानी जो एनर्जी है वो किसी भी देश के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। आप इमेजिन कीजिए कि जितनी भी चीज़ें आपको कोई भी काम करने के लिए चाहिए, चाहे आपको मशीनरी चलाना हो, आपका अपना शरीर चलाना हो, ट्रेन्स चलानी हो, जितने भी यातायात के साधन आप दौड़ते हुए देख रहे हैं, या फिर जो बिजली आ रही है वो भी एक ऊर्जा का ही साधन है, बिजली से आपको ऊर्जा ही मिल रही है। तो ऊर्जा अगर एक दिन के लिए मिलनी बंद हो जाए, एक सिंगल दिन के लिए, तो आप समझ सकते हैं कि कैसी एक परिस्थिति, कितनी खतरनाक परिस्थिति जो है वो पैदा हो जाएगी। और अभी भी अगर भारत में देखा जाए तो भारत ऊर्जा के लिए अपने पारंपरिक खनिजों पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, ठीक है। नवीकरणीय ऊर्जा की भी बातें की जा रही है, पर उसमें अभी काम काफ़ी ज़्यादा होना बाकी है और जितनी जल्दी काम हो वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। खैर, हम लोग इस चैप्टर को शुरू करेंगे और इस चैप्टर में हम ऊर्जा संसाधनों के बारे में पढ़ेंगे, साथ ही खनिजों के बारे में पढ़ेंगे कि भारत में कौन-कौन सी खनिजें पाई जाती है और कहाँ-कहाँ पाई जाती है। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। इसमें कॉन्सेप्ट बहुत कम है और रटने वाली चीज़ें ज़्यादा हैं, मेमोराइज़ करने वाली चीज़ें हैं कि खनिज कहाँ मिलता है, कौन सा खनिज कहाँ मिलता है, कितने मात्रा में मिलता है। तो ये सारी फैक्ट्स बेस्ड चीज़ें हैं, तो आप लोग इसका नोट्स भी प्रॉपर बना लेंगे और इसको याद कर लेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं ये चैप्टर। तो इसमें कह रहा है कि भारत अपनी विविधतापूर्ण भूगर्भिक संरचना के कारण विविध प्रकार के खनिज संसाधनों से संपन्न है। इतना तो आपको पता ही होगा कि भारत में लगभग हर प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अगर आप भारत के सुदूर उत्तर में चले जाएंगे तो वो एक पहाड़ी इलाका है, हिमालय की पर्वतमाला है, जहाँ सालों भर लगभग ठंड पड़ते रहती है। और वहीं अगर आप पश्चिमी भाग, भारत के पश्चिमी भाग यानी जो थार रेगिस्तान है वहाँ चले जाएंगे तो वहाँ सालों भर गर्मी पड़ती है। अगर आप दक्षिण की तरफ, सुदूर दक्षिण की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे आपको जो है, जो वातावरण है वो हमेशा उष्ण बना रहेगा, आर्द्र बना रहेगा, यानी वातावरण में हमेशा नमी बनी हुई रहती है। वहीं अगर आप पूर्वी क्षेत्र की तरफ जाए, जहाँ Bihar से लेकर आप असम वगैरह और बाकी जितने पूर्व में जा सकते हैं, वहाँ के मौसम में काफ़ी विविधता पाई जाती है। हम लोग Bihar में रहते हैं, Bihar का मौसम आपको पता ही है। ठंड में जो है यहाँ का टेम्परेचर लगभग तीन चार डिग्री तक भी कभी-कभी चला जाता है और गर्मियों में चालीस डिग्री के आसपास भी टेम्परेचर रहता है। तो भारत की जो भूगर्भिक संरचना है उसके कारण एक तो मौसम डिफरेंट है और भूगर्भिक संरचना डिफरेंट है, इसलिए भारत के भूमि के गर्भ में बहुत प्रकार के खनिज संसाधन जो है वो पाए जाते हैं। अलग अलग इलाकों में अलग अलग प्रकार के खनिज संसाधन पाए जाते हैं। भारी मात्रा में बहुमूल्य खनिज पूर्व पुराजीवी काल या प्री पैलाइजोइक एज, जो हमने इतिहास के काल पढ़े हैं ना, कि जब मानव का उद्भव हुआ उस समय से लेकर पहले पूरा पाषाण काल और ये सारा काल, पहले तो स्टोन एज था, पहले तो आइस एज था, फिर स्टोन एज था, और ये सब मतलब आ, ये आपने पढ़ा होगा पिछले क्लासेस में। तो ये उस समय का है पूर्व पुराजीवी काल। और ये पूर्व पुराजीवी काल अगर देखा जाए ना, तो ये जो आपको पता होगा कि सबसे पहले जो जीवाणु कीटाणु वाली जो प्रजाति थी वो सबसे पहले आई पृथ्वी पर पेड़ पौधे के साथ। तो सबसे पहले पेड़ पौधे में भी कौन आया? पहले समुद्र के अंदर वाले पेड़ पौधे आए, ठीक है। तो ये उस काल की बात हो रही है, तो बहुत पुरानी बात की जा रही है। तो भारी मात्रा में बहुमूल्य खनिज पूर्व पुराजीवी काल के हैं और प्री पैलेजोइक एज में उद्भित है। और ये संदर्भ बताया गया है अध्याय दो कक्षा ग्यारह की पाठ्यपुस्तक, यहाँ आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं भौतिक भूगोल के सिद्धांत में। और मुख्यतः प्रायद्वीपीय भारत की आग्नेय तथा कायांतरित चट्टानों से संबद्ध है। और चट्टानों के बारे में आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा कि चट्टानें तीन तरीके की मुख्यतः होती हैं, जिसमें होती है आग्नेय, कायांतरित और अवसादी चट्टानें। आग्नेय चट्टान जो होती है वो जो गर्म मैग्मा होता है उसके पिघलने से, पिघल के वो जब जम जाता है उससे बनता है। कायांतरित चट्टानें जो होती हैं, पहले उससे पहले हम अवसादी चट्टानें पढ़ लेते हैं, मतलब जान लेते हैं। और आपको वैसे भी पता ही होगा कि अवसादी चट्टानें जो होती हैं, छोटे छोटे चट्टान जब एक जगह बहुत टाइम तक रहने के बाद जब जम जाते हैं तो वो बड़े चट्टान का, बड़े चट्टान के रूप में जम जाते हैं, तो वो हो जाती है अवसादी चट्टानें। और समय के साथ आग्नेय और अवसादी चट्टानें अपना रूप परिवर्तन कर कायांतरित चट्टानों में क्या हो जाती है, ट्रांसफॉर्म हो जाती है। ये आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा मेरे ख्याल से। तो आगे बढ़ते हैं। उत्तर भारत के विशाल जलोढ़ मैदानी भूभाग आर्थिक उपयोग के खनिजों से विहीन है। तो कह रहा है कि उत्तर भारत के जो विशाल जलोढ़ मैदानी भूभाग है, जो हमारा Bihar भी इसी क्षेत्र में आता है, जो जहाँ से होकर हिमालय की नदियाँ बहती है, जो जलोढ़ मैदानी भूभाग है, जो खेती के लिए काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ है। तो जिस ज़मीन में खेती उत्तर भारत में बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से होती है, जो गंगा नदी का और गंगा और उसकी सहायक नदियों का जो मैदान है, वहाँ पे खनिज का थोड़ा अभाव पाया जाता है, ऐसा इस कह रहा है। तो किसी भी देश के खनिज संसाधन औद्योगिक विकास के लिए आवश्यक आधार प्रदान करते हैं। इस अध्याय में हम देश के विभिन्न प्रकार के खनिजों एवं ऊर्जा के संसाधनों की उपलब्धता के बारे में चर्चा करेंगे। तो कह रहा है कि देश के जो खनिज संसाधन होते हैं ना, वो औद्योगिक विकास के लिए आवश्यक आधार प्रदान करते हैं। कैसे? अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा खनिज पाए जाते हैं तो उस खनिज पर आधारित इंडस्ट्रीज, उस खनिज पर आधारित उद्योग लगाए जाएंगे। उस खनिज का उपयोग आप निर्यात करने में भी कर सकते हैं, दूसरे देशों को वो खनिज बेचकर आप पैसे भी कमा सकते हैं। और भी बहुत सारे तरीकों से आपके यहाँ उत्पादन होंगे, आपके यहाँ उद्योग लगेंगे, तो उद्योग में लोगों को नौकरियाँ लगेंगी, नौकरी लगेंगी, रोजगार बढ़ेगा, लोगों को पैसा मिलेगा। तो खनिज मात्र होने से काफ़ी ज़्यादा औद्योगिक विकास होता है। उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं कि बिहार में सिर्फ खनिज ना होने की वजह से इंडस्ट्रीज़ भी ज़्यादा नहीं है, और बगल में झारखंड देखिए जो हमसे ही अलग हुआ है और पूरी की पूरी जो खनिज की पेटी है वो उसके पास चला गया है। तो झारखंड अगर देखा जाए तो औद्योगिक रूप से बिहार से अभी काफ़ी आगे है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक खनिज निश्चित रासायनिक एवं भौतिक गुणधर्मों के साथ कार्बनिक या अकार्बनिक उत्पत्ति का एक प्राकृतिक पदार्थ है। तो खनिज का यहाँ पे आपको परिभाषा भी आ गया। और आगे बढ़ेंगे, खनिज संसाधनों के प्रकार भाई कितने तरीके के होते हैं। खनिज संसाधनों के जो प्रकार है वो होते हैं रासायनिक एवं भौतिक गुणधर्मों के आधार पर खनिज को दो प्रमुख श्रेणियों में बांटा जाता है। पहला हो गया धात्विक और दूसरा हो गया अधात्विक। धात्विक जैसे नाम से स्पष्ट है कि इसमें धातु पाया जाएगा, और अधात्विक जो होते हैं ये धातु नहीं होंगे, ये अधातु होंगे। ठीक है, ये जो खनिज का प्रकार होगा तो जो धात्विक खनिज होंगे उससे क्या निकलेगा, ऑब्वियस सी बात है धातु निकलेगा, मेटल निकलेगा। और अधात्विक जो होगा खनिज उससे अधातुएं निकलेंगी, यानी नॉन मेटल्स निकलेंगी, जो कि निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। खनिज का यहाँ प्रकार वर्गीकृत किया गया है बहुत बढ़िया तरीके से। धात्विक खनिज ये हो गया, दूसरा यह अधात्विक खनिज हो गया। धात्विक खनिज के कुछ खनिज कौन से हो जाएंगे, लोहा, लौह यानी लोहा, मैग्नीज आदि। और अलौह में हो जाएंगे, मतलब लोहा के अतिरिक्त हो जाएंगे कौन से, तांबा, बॉक्साइट इत्यादि। और अधात्विक खनिज में अगर हम देखें तो ईंधन खनिज, जिनसे हमें ईंधन प्राप्त होता है, ईंधन मतलब जिससे ऊर्जा मिलती है, जैसे कोयला, कोयला जलाकर ऊर्जा मिलती है। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम का उपयोग हम लोग गाड़ियों वगैरह में करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, पेट्रोल, पेट्रोल जलता ही तो है, और जब पेट्रोल जलता है तो क्या मिलता है, ऊर्जा। प्राकृतिक गैस, इससे भी ऊर्जा मिलती है इत्यादि। और अन्य अधात्विक खनिज में हो गया माइका, चूना पत्थर और ग्रेफाइट वगैरह आदि। चूना पत्थर जो है सीमेंट उद्योग में इसका काम होता है। माइका जो अभ्रक होता है उसको रंग के उद्योग में और, और भी बहुत सारे उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है। और ग्रेफाइट, ग्रेफाइट आपको जो पेंसिल होती है, कगजई वाली पेंसिल जो आप बोलते हैं ना, उसके अंदर जो वो ब्लैक ब्लैक होता है वो ग्रेफाइट ही होता है। तो ये अधात्विक खनिज हो गए, ठीक है। तो जैसा कि उपरोक्त आरख आरेख से स्पष्ट है, धातु के स्रोत धात्विक खनिज है। लौह अयस्क, तांबा एवं सोना, स्वर्ण आदि से धातु उपलब्ध उपलब्ध होते हैं और इन्हें धात्विक खनिज श्रेणी में रखा गया है। धात्विक खनिजों को लौह एवं अलौह धात्विक श्रेणी में भी बांटा गया है। लौह जैसा कि आप जानते हैं लोहा है। वे सभी प्रकार के खनिज जिसमें लौह अंश समाहित होता है, जैसे कि लौह अयस्क, वे लौह धात्विक होते हैं। जिन्हें लौह अंश नहीं होता है वे अलौह धात्विक खनिज में आते हैं। वही बात है, जिसमें लोहा होता है वो धात्विक खनिज में कौन सा खनिज हो गया, लौह धात्विक खनिज हो गया। और जिसमें लोहा नहीं होगा वो कौन सा हो जाएगा, अलौह धात्विक खनिज वो हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अधात्विक खनिज या तो कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, जैसे कि जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन कौन से होते हैं, जिसमें जो जैसे पेड़ पौधे जब कभी भूकंप आया, बाढ़ आ गया तो मिट्टी के नीचे दब गया, वो धीरे धीरे कालांतर में बहुत सारे हजारों हजार सालों के बाद वो क्या हो जाते हैं, वो ईंधन के रूप में बन जाते हैं। जैसे पेट्रोलियम वगैरह ऐसे ही तो मिलता है, ये बहुत बेसिक चीज़ है, बहुत पहले ही आप लोगों ने ये पढ़ रखा होगा कि जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं और इन्हें खनिज ईंधन के नाम से भी जाना जाते हैं। तो ये पृथ्वी में दबे प्राणी एवं पादप जीवों से प्राप्त होते हैं, जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम आदि। अन्य प्रकार के अधात्विक खनिज जो होते हैं वो अकार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, जैसे कि अभ्रक, चूना पत्थर, ग्रेफाइट। कार्बनिक उत्पत्ति मतलब क्या हुआ? देखो, मनुष्य का जो शरीर है या फिर पेड़ पौधे जो है, जो भी जीव जंतु है, चाहे वो जीव हो चाहे वो पेड़ पौधे हो, जिसमें भी जीवन है उसमें बहुत सारी मात्रा में कार्बन पाया जाता है। जिस चीज़ को भी जलाने से काला चीज़ मिलता है वो कार्बन है। मनुष्य को जलाया जाएगा काला मिलेगा, कोयला मिलेगा, कोयला क्या है? कार्बन है। पेड़ पौधे को जलाया जाएगा, लकड़ी हम जलाते हैं उससे क्या मिलता है? कोयला मिलता है, तो वो भी कार्बन है। तो इसलिए कह रहा है कि खनिज ईंधन जो होते हैं पृथ्वी में दबे प्राणियों पादप जीवों से प्राप्त होते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम आदि, तो इनको क्या कहा जाएगा? जैसे प्राणी और पादप जब दब के बने हैं जो ईंधन, तो ये इसलिए इनको क्या कहा जा रहा है? कार्बनिक उत्पत्ति के, यानी कि इनके उत्पत्ति के पीछे का कारण क्या है? कार्बन है। और दूसरे ऐसे खनिज भी होते हैं जिनके पीछे का कारण अकार्बनिक, जिसके पीछे का उत्पत्ति का जो कारण है, माफ़ कीजिएगा थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, जिसमें उत्पत्ति का जो कारण है उसके पीछे कार्बन नहीं होता है, जैसे कि अभ्रक, चूना पत्थर वगैरह आदि। चूना पत्थर पत्थरों से बनता है, पत्थरों का धीरे धीरे रूपांतरण होता है, चूना पत्थर भी एक तरीके का पत्थर है, तो उसमें कार्बनिक उत्पत्ति ज़्यादा नहीं होती है। जैसे मानव या फिर पेड़ पौधे के बहुत टाइम तक दबे रहने की वजह से, जीवाश्मों की वजह से उनका निर्माण नहीं होता है, जिस कारण उन्हें अकार्बनिक उत्पत्ति के कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। खनिजों के कुछ निश्चित विशेषताएं होती हैं, यह क्षेत्र में असमान रूप से वितरित होते हैं। खनिजों की गुणवत्ता और मात्रा के बीच प्रतिलोमी संबंध पाया जाता है, यानी कि जो खनिज ज़्यादा मात्रा में पाई जाएगी उसकी जो गुणवत्ता है, क्वालिटी है, वो थोड़ी कम होगी प्रकृति में, और जो खनिज बहुत अच्छी क्वालिटी का होगा उसकी मात्रा जो है वो कम होगी। ठीक है, यानी प्रतिलोमी संबंध, यानी एक अगर मात्रा ज़्यादा तो क्वालिटी कम, अगर क्वालिटी ज़्यादा तो मात्रा कम। ठीक है, सिंपल बात है। आगे आते हैं, तीसरी प्रमुख विशेषता यह है कि ये सभी खनिज समय के साथ समाप्त हो जाते हैं। जो भी जीवाश्म खनिज है या पारंपरिक खनिज जिनको हम कहते हैं, अनवीकरणीय खनिज जिसको कहते हैं, ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत या अनवीकरणीय खनिज, ये एक बार में बनने में हजारों हजार साल का टाइम लगता है। तो लगभग अगर एक बार हमने यूज़ कर लिया तो हम अपने जीवन काल में दोबारा तो उसको नहीं बना सकते हैं। हम तो छोड़िए, हमारे आने वाली सात पुश्तें भी उसको नहीं बना पाएंगी। जो अभी का जो दब रहा है, मिट्टी के नीचे जा रहा है पेड़ पौधा, वो हजार साल बाद हमारे जो भी आने वाले वंशज होंगे वो लोग यूज़ कर पाएंगे। हम जितना ख़त्म कर दे रहे हैं वो तो हम दोबारा यूज़ नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो इसलिए इन्हें बचाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो भूगर्भिक दृष्टि से बनने में लंबा समय लगता है और आवश्यकता के समय इनका तुरंत पुनर्भरण नहीं किया जा सकता। ये नहीं कि अभी यूज़ कर लिए तो अभी तुरंत ही इसकी पुनः आपूर्ति हम कर देंगे, ऐसा नहीं कर किया जा सकता है। अतः इन्हें संरक्षित किया जाना चाहिए और इनका दुरुपयोग नहीं होना चाहिए क्योंकि इसे दोबारा उत्पन्न नहीं किया जा सकता। वेल टेक्निकली किया जा सकता है लेकिन उसको होने में हज़ार साल लगेंगे भाई। तो आज अगर हम ख़त्म कर देंगे तो हमारी सात पुश्तें तो यूज़ नहीं कर पाएंगी। तो इसलिए अगर कहा जाए तो इसे दोबारा उत्पन्न नहीं किया जा सकता। ठीक है, अब आते हैं भारत में खनिजों का वितरण, बहुत इंपॉर्टेंट। भारत में अधिकांश धात्विक खनिज प्रायद्वीपीय पठारी क्षेत्र की प्राचीन क्रिस्टलीय शैलों में पाए जाते हैं। भारत का जो मध्य इलाका है, मध्य से लेकर दक्षिण की तरफ आप जाएंगे तो वो पूरा उच्च भूमि है, पठार है, और इन्हीं पठारी भागों में सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं? खनिज इन्हीं पठारी भागों में पाए जाते हैं। कोयले का लगभग सत्तानवे प्रतिशत भाग दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी नदियों की घाटियों में पाया जाता है। दामोदर नदी झारखंड और पश्चिम बंगाल से होकर बहती है। सोन नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ी से निकलते हुए Bihar में भी आती है, Bihar से होकर बहती है। महानदी जो है ये महानदी उड़ीसा की नदी है और गोदावरी भी दक्षिण भारत की नदियां हैं जो महाराष्ट्र, थोड़ा सा शायद छत्तीसगढ़ साइड में भी है और उसके बाद वो दक्षिण की तरफ निकल जाती है। छत्तीसगढ़ साइड में है कि नहीं है गोदावरी का ये कंफर्म नहीं है, लेकिन ये दक्षिण भारत की नदी है। और पेट्रोलियम के आरक्षित भंडार असम, गुजरात और मुंबई हाई अर्थात अरब सागर के अपतटीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। सबसे पुराना जो पेट्रोलियम का क्षेत्र है वो असम का ही क्षेत्र है, डिगबोई तेल क्षेत्र है, गुजरात में भी पाया जाता है। और मुंबई हाई, मुंबई हाई जो है मुंबई के समुद्र तट से लगभग एक सौ छिहत्तर किलोमीटर पश्चिम में समुद्र के बीच में एक स्टेशन बनाया गया है, जंक्शन बनाया गया है, वहाँ से जो है खनिज तेल निकलता है, पेट्रोलियम निकलता है। ठीक है, नए आरक्षित क्षेत्र में कौन से हैं? कृष्णा, गोदावरी तथा कावेरी बेसिनों में भी पाए गए हैं। अधिकांश प्रमुख खनिज मंगलोर से कानपुर को जोड़ने वाली कल्पित रेखा के पूर्व में पाए जाए पाए गए हैं। अब कल्पित रेखा का अर्थ ये हो गया कि मंगलोर जो कर्नाटक का एक शहर है और कानपुर, कानपुर उत्तर प्रदेश का एक शहर है, इनको दोनों को अगर एक लाइन से हम मिलाएं, एक स्केल लेके एक लाइन ड्रॉ करें, तो इस जो लाइन होगी उसके पूर्व में पाए जाते हैं ये प्रमुख खनिज जो है, ये उस लाइन के पूर्व में पाए जाते हैं। तो ये मैप की बातें हैं, ठीक है, इसलिए Geography पढ़ते टाइम मैप का थोड़ा सा इंपॉर्टेंस हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। भारत में खनिज मुख्यतः तीन विस्तृत पट्टी पट्टियों में सांद्रित है। कुछ कदाचनिक भंडार यत्र तत्र एकाकी खंडों में भी पाए जाते हैं। बहुत ज़्यादा शुद्ध हिंदी लिखी गई है, कभी-कभी हिंदी इतनी शुद्ध हो जाती है ना कि आप समझ, मतलब ज़्यादा शुद्ध हिंदी भी समझना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ ये कह रहा है कि भारत में खनिज मुख्यतः तीन विस्तृत पट्टियों में सांद्रित है, यानी तीन जो मेन पट्टी है, तीन मुख्य इलाके हैं, उनमें पूरा कॉन्सेंट्रेशन है, यानी जितना खनिज है वो मुख्यतः इन्हीं तीन भागों में पाए जाते हैं। कुछ कदाचनिक भंडार यानी थोड़ा बहुत भंडार यत्र तत्र यानी यहाँ वहाँ एकाकी खंडों में, यानी एक दो खंडों में एक थो, थोड़ा थोड़ा करके पाया जाता है। तो ये पट्टियाँ कौन सी है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। पट्टियाँ में सबसे पहली पट्टी है उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश, इसकी पट्टी के अंतर्गत छोटा नागपुर झारखंड, जिसको भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है, कंपटीशन की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछते रहता है कि भारत का रूर प्रदेश किसे कहते हैं, तो छोटा नागपुर के जो पठार हैं उन्हें भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। उसके बाद आ जाएंगे उड़ीसा के पठार, पश्चिम बंगाल तथा छत्तीसगढ़ के कुछ भाग आते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि प्रमुख लौह एवं इस्पात उद्योग इस क्षेत्र में क्यों अवस्थित है? यहाँ पर विभिन्न प्रकार के खनिज उपलब्ध है, जैसे कि लौह अयस्क, कोयला, मैग्नीज, बॉक्साइट व अभ्रक आदि। हमने पढ़ा था कि भारत में जो भी खनिज है उनका कॉन्सेंट्रेशन यानी उनका एक ऐसा कहें कि संगठन या एक भंडार जो है वो मुख्यतः पठारी क्षेत्रों में है। तो सबसे पहले उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश में, और ऐसा नहीं है कि एक खनिज का है, बहुत सारे खनिजों का यहाँ पे भंडार मिलता है। जैसे झारखंड में अगर आप देखें तो कोयला भी थोड़ा बहुत मिल जाता है, मैग्नीज वगैरह भी थोड़ा बहुत मिल जाता है, लोहा भी थोड़ा बहुत मिल जाता है, है ना। तो जो भी पठारी इलाका, आपको पता है कि छोटा नागपुर का जो पठार है वो झारखंड में है। पहले झारखंड बिहार का हिस्सा था, अब अलग हो गया, तो सारा जो हमारा जितना भी मिनरल्स था, जितना भी खनिज था वो उनके पास चला गया। अब क्या ही किया जा सकता है, ठीक है। तो पहला ये क्षेत्र हो गया जिसमें पाया जाता है उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश। इसके अंतर्गत कौन कौन से प्रदेश आते हैं ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। छोटा नागपुर, ओडिशा के पठार, पश्चिम बंगाल तथा छत्तीसगढ़ के कुछ भाग आते हैं। इसके अलावा खनिज कहाँ, कौन से कौन से खनिज उपलब्ध है इस प्रदेश में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट्स बना लेंगे कि लौह अयस्क पाया जाएगा, कोयला पाया जाएगा, मैग्नीज पाया जाएगा, बॉक्साइट पाया जाएगा और अभ्रक वगैरह पाया जाएगा, ठीक है। दूसरा क्षेत्र जो है वो है दक्षिण पश्चिमी पठार प्रदेश। इसमें कौन कौन से क्षेत्र आ रहे हैं भाई? तो इसमें है यह पट्टी कर्नाटक, गोवा और संस्पर्शी तमिलनाडु, यानी कर्नाटक का जो हिस्सा तमिलनाडु को टच कर रहा है और तमिलनाडु की जो उच्च भूमि है, उच्च भूमि मतलब जो पहाड़ी वाली भूमि है, जो एक तमिलनाडु की तटीय भूमि हो गई जो समुद्र से टच करेगी तो वो कंपैरेटिवली उसकी ऊंचाई कम होगी, और दूसरी जो ऊंची भूमि हो जाएगी जो समुद्र से थोड़ा दूर होगी उसको कह रहा है उच्च भूमि, और केरल में विस्तृत है। तो इस पट्टी में क्या क्या पाया जाता है? इसमें पाया जाता है लोहा का, लोहा धातु, बॉक्साइट और ये सब में समृद्ध है। बॉक्साइट किसका अयस्क है? बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। इसमें उच्च कोटि का लौह अयस्क, मैग्नीज तथा चूना पत्थर भी पाया जाता है। निवेली लिग्नाइट को छोड़कर इस क्षेत्र में कोयला निक्षेपों का अभाव है। ये लिग्नाइट, ये कोयला का प्रकार होता है। कोयले के तीन चार प्रकार होते हैं, आप लोग को पता है ना। सबसे पहला, सबसे बढ़िया कौन सा होता है? एंथ्रासाइट होता है, फिर बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट होता है, सीडेराइट भी होता है। ये सब कोयले के प्रकार होते हैं। तो लिग्नाइट सबसे निम्न किस्म का कोयला होता है, ठीक है। तो इस क्षेत्र में कोयला निक्षेपों का अभाव है, मतलब साउथ की तरफ जब आप जाएंगे, दक्षिण की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे कोयला निक्षेपों का अभाव पाया जाता है। तो इस पट्टी के खनिज निक्षेप उत्तर पूर्वी पट्टी की भांति विविधतापूर्ण नहीं है। उत्तर पूर्व में देखो बहुत सारे तरीके के खनिज पाए जा रहे थे, लोहा अयस्क था, कोयला था, मैग्नीज था, बॉक्साइट था, अभ्रक था, लेकिन यहाँ पर है जो इतनी आ, मतलब विविधता नहीं पाई जा रही है, ठीक है। तो एक ही टाइप के खनिज पाए जा रहे हैं। इस पट्टी के खनिज निक्षेप उत्तर पूर्वी पट्टी की भांति विविधतापूर्ण नहीं है। केरल में मोनाजाइट तथा थोरियम ये जो आपके हो गए, ये आपके परमाणु खनिज में आ गए, थोरियम, यूरेनियम, मोनाजाइट, ये सब परमाणु खनिज में आते हैं। और बॉक्साइट क्ले के निक्षेप है, बॉक्साइट क्ले, बॉक्साइट एल्यूमिनियम का इसका भी बताया। और गोवा में लौह अयस्क के निक्षेप पाए गए हैं, निक्षेप मतलब भंडार पाए गए हैं। उत्तर पश्चिमी प्रदेश, ये तीसरा पार्ट हो गया हमारा। पहला कौन सा था? उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश। दूसरा कौन सा था? दक्षिण पश्चिमी पठारी प्रदेश। और तीसरा उत्तर पश्चिमी प्रदेश। इस पट्टी में देखो क्या क्या पाया जा रहा है। यह पट्टी राजस्थान में अरावली और गुजरात के कुछ भाग पर विस्तृत है। तो सबसे पुरानी जो पहाड़ी की श्रृंखला कहते हैं वो अरावली ही है, ठीक है। और यहाँ के खनिज धारवाड़ क्रम के शैलों से संबंध है। तांबा, जिंक आदि यहाँ के प्रमुख खनिज है। राजस्थान बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जिप्सम जैसे भवन निर्माण के पत्थरों में समृद्ध है। आपको अभी भी पता होगा कि जो भी टाइल्स, मार्बल वगैरह आता है वो कहाँ से आता है? राजस्थान से आता है। राजस्थान का जो मकराना है वो पूरे भारत में ये संगमरमर, ग्रेनाइट आदि के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। और ये भी कहा जाता है कि ताजमहल को बनाने के लिए जो सफ़ेद संगमरमर आया था ना, वो इसी राजस्थान के मकराना से आया था, ठीक है। तो वो वहाँ पे अभी भी बहुत सारे भंडार है और हमारे यहाँ जितना भी सप्लाई हो रहा है ग्रेनाइट, संगमरमर इत्यादि का, मार्बल वगैरह का, ये सारा सप्लाई कहाँ से होता है? राजस्थान से ही होता है। और यहाँ मुल्तानी मिट्टी के भी विस्तृत निक्षेप पाए गए हैं। डोलोमाइट तथा चूना पत्थर सीमेंट उद्योग के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते हैं। गुजरात अपने पेट्रोलियम निक्षेपों के लिए जाना जाता है। गुजरात में भी पेट्रोलियम पाया जाता है। आप जानते होंगे कि गुजरात और राजस्थान दोनों में नमक के समृद्ध स्रोत है। गुजरात में समुद्र तट है, राजस्थान में समुद्र तट नहीं है, लेकिन राजस्थान में नमक की झीलें हैं। बहुत फेमस नमक की झील है सांभर झील, जो कि राजस्थान में है और वहाँ पे नमक उद्योग काफ़ी ज़्यादा विकसित है। इसके अलावा आगे बढ़ेंगे, हिमालयी पट्टी एक अन्य खनिज पट्टी है जहां तांबा, सीसा, जस्ता, कोबाल्ट तथा रंग रत्न पाया जाता है। यह पूर्वी और पश्चिमी दोनों भागों में पाए जाते हैं। हिमालय का जो पूर्वी क्षेत्र है और पश्चिमी क्षेत्र है उसमें दोनों भागों में ये पाए जाते हैं। असम घाटी में खनिज तेलों के निक्षेप है। सबसे पुराना खनिज तेल क्षेत्र जो है वो डिगबोई है और वहाँ पे खनिज तेलों के निक्षेप है। इसके अतिरिक्त खनिज तेल संसाधन मुंबई के निकट अपतटीय क्षेत्र मुंबई हाई में भी पाए जाते हैं। मुंबई हाई के विषय में मैंने बताया कि एक सौ छिहत्तर किलोमीटर मुंबई तट से एक सौ छिहत्तर किलोमीटर पश्चिम में ये एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है और यहाँ से खनिज निकाला जाता, सॉरी पेट्रोलियम निकाला जाता है। आगे के पृष्ठों में आप कुछ महत्वपूर्ण खनिजों के स्थानिक प्रारूपों के बारे में जानेंगे। लौह खनिज, लौह अयस्क, मैग्नीज तथा क्रोमाइट आदि जैसे लौह खनिज धातु आधारित उद्योगों के विकास के लिए एक सुदृढ़ आधार प्रदान करते हैं। अब लोहा पे बेस्ड खनिजों के बारे में बात करेंगे तो इसमें हो गया लौह अयस्क, मैग्नीज और क्रोमाइट आदि जैसे लौह खनिज धातु आधारित उद्योगों के विकास के लिए एक सुदृढ़ आधार प्रदान करते हैं। यानी धातु आधारित जो भी उद्योग होते हैं ना, उसमें इसका काफ़ी ज़्यादा उपयोग होता है मैग्नीज वगैरह का। लौह खनिजों के संचय एवं उत्पादन दोनों में ही हमारे देश की स्थिति अच्छी है। तो लोहा लोहा लगभग हमारे यहाँ को लोहे से रिलेटेड खनिज पाए भी जाते हैं, तो इसके भंडार भी हैं हमारे पास और हम लोग अच्छा खासा उत्पादन भी करते हैं, ठीक है। अब लौह अयस्क पर आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। लौह अयस्क में कौन कौन से हो जाएंगे? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, सीडेराइट, ये सब हो गया लौह अयस्क, ठीक है। भारत में लौह अयस्क के प्रचुर संसाधन है। यहाँ एशिया के विशालतम लौह अयस्क आरक्षित है।
तो एशिया के विशालतम लौह अयस्क कहाँ आरक्षित है? भारत में। हमारे देश में इस लौह, इस अयस्क के दो प्रमुख प्रकार हेमेटाइट और मैग्नेटाइट पाए जाते हैं। हेमेटाइट सबसे बेहतरीन क्वालिटी का होता है, मैग्नेटाइट उससे थोड़े से कम क्वालिटी का होता है। इसकी सर्वोत्तम गुणवत्ता के कारण इसे विश्व भर में भारी मांग है। लौह अयस्क की खदानें देश के उत्तर पूर्वी पठार प्रदेश में कोयला क्षेत्रों के निकट स्तर है स्थित है। उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश कौन से कौन से थे? अभी हमने पिछले पिछले पेज पर पढ़ा है ना, इसमें आते थे झारखंड, उड़ीसा का पठार, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ के भाग आते थे। तो ये सब इम्पोर्ट ये सब इंपॉर्टेंट है और ये सब याद रखना है बिल्कुल, ठीक है, ठीक है। भारत में लौह अयस्क के प्रचुर संसाधन है। एशिया का विशालतम लौह अयस्क आरक्षित है, ऐसे ही हो गया था। लौह अयस्क की खदानें देश के उत्तरी पूर्वी पठार प्रदेशों में कोयला क्षेत्रों के निकट स्थित है और इसके लिए लाभप्रद है। लौह अयस्क के कुल आरक्षित भंडारों का पंचानवे प्रतिशत भाग, यानी कुल जितना भंडार है उसका पंचानवे प्रतिशत भाग सिर्फ ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, गोवा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्यों में स्थित है। पंचानवे प्रतिशत मतलब समझ रहे हैं, लगभग सारा का सारा लौह अयस्क, थोड़ा बहुत पाँच परसेंट इधर उधर बच गया तो बच गया, पूरा का पूरा लौह अयस्क कहाँ है केंद्रित? वहाँ है ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, गोवा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु राज्यों में स्थित है। ओडिशा में लौह अयस्क कहाँ कहाँ मिलता है भाई? तो सुंदरगढ़, मयूरभंज, झार स्थित पहाड़ी श्रृंखलाओं में पाया जाता है। इसका आप लोग एक छोटा सा चार्ट टाइप का बना लेंगे, एक साइड में राज्य लिखेंगे, दूसरे साइड में लिखेंगे कि कहाँ कौन से लोहा का अलग, एल्यूमिनियम वगैरह का अलग और जितने भी कोयला वगैरह का इसको अलग अलग बना लेंगे और इसको रिवीजन करते रहेंगे तभी याद रहेगा। एक बार में याद करने की कोशिश करेंगे याद नहीं होगा, रिवीजन करते रहेंगे तो याद रहेगा। और काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम की दृष्टि से, पूछते रहता है, ऑब्जेक्टिव में बहुत आराम से पूछ सकता है। आगे बढ़ेंगे। ओडिशा में लौह अयस्क सुंदरगढ़, मयूरभंज, झार स्थित पहाड़ी श्रृंखलाओं में पाया जाता है। यहाँ की महत्वपूर्ण खदानें हैं कहाँ की? उड़ीसा की। गुरु महिसानी, सुलायपत, बादाम पहाड़, किरुबुरु तथा बोनाई, ये सुंदरगढ़ में है। झारखंड की ऐसी ही पहाड़ी श्रृंखलाओं में सबसे पुरानी लौह अयस्क की खदानें हैं तथा अधिकतर लौह एवं इस्पात संयंत्र इसके आसपास ही स्थित है। अब ऑब्वियस बात है कि जहाँ पे लौह अयस्क की खदानें होंगी तो लोहा पे आधारित जो भी उद्योग होगा, स्टील भी लोहा का ही एक कायांतरित रूप है, लोहा से ही बनता है, उसमें कार्बन वगैरह और क्रोमियम वगैरह शायद मिलाया जाता है, तो वहाँ वहाँ से स्टील बनता है। और स्टील क्यों बनाया जाता है? स्टील में क्या होता है? स्टील में जंग नहीं लगता है, लोहे में जंग लग जाता है, स्टील में जल्दी जंग नहीं लगता है, ठीक है। स्टील में भी सबसे अच्छी क्वालिटी स्टेनलेस स्टील वगैरह आपने सुना होगा, जिसमें दाग वगैरह नहीं लगता है, जंग वगैरह नहीं लगता है। तो जहाँ पे लोहा अयस्क की खदानें होंगी वहीं पर लोहा पर आधारित उद्योग उद्योग होंगे, ठीक है। तो झारखंड की बात अगर हम करें तो झारखंड में सबसे पुरानी लौह अयस्क की खदानें हैं। भारत में सबसे पुरानी लौह अयस्क की खदानें कहाँ पर है? झारखंड में। और अधिकतर लोहा एवं इस्पात संयंत्र यानी स्टील संयंत्र, इस्पात मतलब स्टील, इसके आसपास ही स्थित है। नोआ मंडी और गुआ जैसी अधिकतर महत्वपूर्ण खदानें पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम जिलों में स्थित है। यह पट्टी आगे दुर्ग, दांतेवाड़ा और बैलाडीला तक विस्तृत है। दुर्ग, दांतेवाड़ा ये छत्तीसगढ़ के डिस्ट्रिक्ट है, तो ये दुर्ग, दांतेवाड़ा और बैलाडीला तक ये क्या है, विस्तृत है। डल्ली तथा दुर्ग में राजहरा की खदानें देश की लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदानें, बहुत इंपॉर्टेंट पूछता है ये। डल्ली तथा दुर्ग में राजहरा की जो खदानें हैं देश की लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदानें हैं। कर्नाटक में लौह अयस्क के निक्षेप बल्लारी जिले के संदूर होसपेटे क्षेत्र में तथा चिकमंगलुरु जिले के बाबा बूदन पहाड़ी हो। बाबा बूदन पहाड़ी बहुत पहले हम मिलता था, हम लोग जब पढ़ते थे तभी बाबा बूदन पहाड़ी काफ़ी फेमस था। हम लोग नाम इसका थोड़ा सा फनी सा है तो हम लोग काफ़ी मजाक बनाते थे। तो कर्नाटक में लौह अयस्क के निक्षेप बल्लारी जिले के सुदूर होसपेटे क्षेत्र में तथा चिकमंगलुरु जिले की बाबा बुदन पहाड़ियों और कुद्रेमुख तथा शिवमोगा, चित्रदुर्ग, ये सब जिले हैं और तुमकुरु जिलों के कुछ हिस्से में पाए जाते हैं। तो क्या पाए जाते हैं यहाँ पे? यहाँ पे पाए जाते हैं लौह अयस्क के निक्षेप। किस राज्य में? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? सुदूर होसपेटे क्षेत्र, चिकमंगलुरु जिले की बाबा बुदन पहाड़ियाँ, कुद्रेमुख, शिवमोगा, चित्रदुर्ग और तुमकुरु जिलों के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। महाराष्ट्र के चंद्रपुर, भंडारा और रत्नागिरी जिले, तेलंगाना के करीमनगर, वारंगल जिले, आंध्र प्रदेश के कुरनूल, कड़प्पा, अनंतपुर जिले और तमिलनाडु राज्य के सेलम तथा नीलगिरी जिले लौह अयस्क खनन के अन्य प्रदेश। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना और आपको याद रखना ही पड़ेगा। चार्ट बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए और इसको याद करते रहिए, ठीक है। गोवा भी लौह अयस्क के महत्वपूर्ण उत्पादन के उत्पादक के रूप में उभरा है। गोवा में भी लौह अयस्क जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है। अब आते हैं मैग्नीज पे। लौह अयस्क के प्रगलन के लिए, लौह अयस्क के प्रोसेसिंग के लिए मैग्नीज एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है और इसका उपयोग लौह मिश्र धातु यानी लोहा से जो मिश्र धातुएं बनाई जाती है उसमें मैग्नीज का प्रयोग होता है। विनिर्माण में भी किया जाता है, विनिर्माण यानी निर्माण उद्योग में किया जाता है। मैग्नीज निक्षेप लगभग सभी भूगर्भिक संरचनाओं में पाया जाता है। सभी प्रकार के भूगर्भिक संरचनाएं हो गई, चाहे वो पहाड़ी भाग हो गया, पठारी भाग हो गया, वहाँ लगभग मैग्नीज पाया जाता है। हालांकि मुख्य रूप से यह धारवाड़ क्रम से संबंधित है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों से संबंधित है। ये क्रम आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? ये चट्टानों के क्रम होते हैं। यहाँ पे मैंने भी थोड़ा सा अभी देखा था। भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण अगर किया जाए तो ये पहले तो तीन भागों में वर्गीकृत किए जाते हैं। ये अगर आप स्क्रीनशॉट करना चाहें तो कर लेंगे। पहला हो गया आद्य महाकल्प तो आर्कियन समूह की चट्टानें, दूसरा हो गया पुराण समूह की चट्टानें, तीसरा हो गया आर्यन समूह की चट्टानें। आद्य महाकल्प और आर्कियन, इसी का नाम है आर्कियन समूह। ये जो हो गया इसका पार्ट हो गया कौन कौन सा? पहला हो गया आर्कियन क्रम की चट्टानें, दूसरा हो गया धारवाड़ क्रम की चट्टानें। तो इसी आर्कियन समूह की जो चट्टानें हैं उसी का एक भाग है धारवाड़ क्रम की चट्टानें। इनका जो वितरण है ना, इनका जो क्लासिफिकेशन वर्गीकरण है वो समय के आधार पर किया जाता है कि कौन से किस समय का है, ठीक है। पुराण समूह की चट्टानों में है कुडप्पा क्रम की चट्टानें, विंध्यन क्रम की चट्टानें। तो ये सब एक बार याद रखेंगे। मेरे ख्याल से आप लोग ये पहले पढ़ चुके होंगे क्योंकि ये काफ़ी पहले की चीज़ है, ठीक है। इसको एक बार आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे, बस ये जो पूरा चार्ट है इसको आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे और इसको याद कर लेंगे, ठीक है। आगे अगर कभी मिलेगा तो इसके विषय में, ये अपने आप में एक विषय है, अपने आप में ये एक चैप्टर बन सकता है। तो आगे अगर कभी मिला तो पढ़ा देंगे, और शायद 11th में अगर मिला होगा तो आप लोगों ने पढ़ा होगा इसको।
मैग्नीज निक्षेप लगभग लगभग सभी भूगर्भिक संरचनाओं में पाया जाता है। हालांकि मुख्य रूप से ये कौन सी क्रम से संबंधित है? धारवाड़ क्रम के जो पहाड़ हैं वहां पे जो चट्टाने हैं उनके गर्भ में क्या पाया जाता है? मैग्नीज पाया जाता है। देखिए अब ये चार्ट हो गई आपकी, पूरा का पूरा मैप हो गया। धात्विक खनिज का यहाँ पे वितरण आपको दिखाया जा रहा है और इसमें लोहा अयस्क जो है इस प्रकार से है। लोहा अयस्क आप देखेंगे कर्नाटक में है, सॉरी ये आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का इलाका हो गया, ये आपका कर्नाटक का इलाका हो गया। ये देखिए महाराष्ट्र में समुद्र तट के इलाकों से सटा हुआ लोहा अयस्क की खदानें हैं। तो ये भी अगर आप देखें इसके हिसाब से, मतलब मैप के हिसाब से भी, तो काफ़ी आप मैप को अगर दिमाग में रखें तो एग्जाम टाइम में काफ़ी आपको हेल्प हो सकती है। ये मैप अगर दिखेगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ किस राज्य में किस धातु के जो है निक्षेप वो जो है वो पाए जाते हैं। ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखना है। आगे आएंगे, ओडिशा मैग्नीज का अग्रणी उत्पादक है। तो भारत में सबसे ज़्यादा मैग्नीज कहाँ पाया जाता है? ओडिशा में। ओडिशा के मुख्य खदानें भारत की लौह अयस्क पट्टी के मध्य भाग में विशेष रूप से बोनाई, केंदुझर, सुंदरगढ़, गंगपुर, कोरापुट, कालाहांडी तथा बोलनगीर स्थित है। ठीक है, कर्नाटक एक अन्य प्रमुख उत्पादक है। कर्नाटक दूसरा प्रमुख उत्पादक है किसका? मैग्नीज का। और यहाँ की खदानें हैं धारवाड़, बल्लारी, बेलगावी, उत्तरी कनारा, चिकमंगलुरु, शिवमोगा, चित्रदुर्ग तथा तुमकुरु जिलों में स्थित है। महाराष्ट्र भी मैग्नीज का एक महत्वपूर्ण उत्पादक है। तीसरा कौन सा राज्य हो गया? महाराष्ट्र। पहला कौन सा था? ओडिशा। दूसरा कौन सा था? कर्नाटक। और तीसरा था महाराष्ट्र भी। तो ये भी एक मैग्नीज का महत्वपूर्ण उत्पादक यहाँ कहाँ कहाँ पाया जाता है भाई? तो यहाँ मैग्नीज का खनन नागपुर, भंडारा तथा रत्नागिरी जिलों में होता है। नागपुर और किस चीज़ के लिए फेमस है? संतरों के लिए फेमस है नागपुर। इन खदानों के अलाभ ये है कि इस्पात संयंत्रों से दूर स्थित है। अलाभ मतलब हानि, लाभ, लाभ में अ जोड़ा गया तो विपरीत हो गया, अलाभ मतलब हानि। तो ये जो खदान है यहाँ पे इस्पात संयंत्रों से दूर स्थित है, तो ऑब्वियसली अगर दूर स्थित होगा तो काफ़ी कॉस्ट बढ़ जाता है, मतलब खनिज का जो अयस्कों से धातु का जो निष्कर्षण होता है उसका कॉस्ट बढ़ जाता है, क्योंकि वहाँ से आपको खनिजों को ले जाके फैक्ट्रियों तक लेके जाना होता है और वहाँ पे जो है निष्कर्षण का काम होता है, तो उसमें थोड़ा सा कॉस्ट बढ़ जाता है। ठीक है, मध्य प्रदेश में भी मैग्नीज की पट्टी है, ये है बालाघाट, छिंदवाड़ा, निमाड़, मांडला और झाबुआ जिलों तक विस्तृत है मध्य प्रदेश में। तेलंगाना, गोवा और झारखंड भी मैग्नीज के अन्य गौण उत्पादक है, मतलब कम, अपेक्षाकृत रूप से कम खनिज पाया जाता है। ठीक है, अलौह खनिज बॉक्साइट को छोड़कर अन्य सभी अलौह खनिजों के संबंध में भारत में स्थिति एक स्थिति निम्न है। ठीक है, बॉक्साइट को छोड़कर बाकी अन्य सभी अलौह खनिजों के संबंध में भारत की स्थिति के बारे में है। पहले हम बॉक्साइट ही देख लेते हैं। ठीक है, बॉक्साइट एक अयस्क है जिसका प्रयोग एल्यूमिनियम के विनिर्माण में किया जाता है। तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम का एक सबसे मुख्य अयस्क है। बॉक्साइट मुख्यतः टर्शियरी निक्षेपों में पाया जाता है। टर्शियरी ये भी चट्टानों का ही क्रम है।
इसमें पाया जाता है और लेटेराइट चट्टानों से संबंधित है। तो लेटेराइट चट्टानों के नीचे पाया जाएगा कौन सा चीज़? बॉक्साइट। बॉक्साइट खनिज लेटेराइट चट्टानों से संबद्ध है। यह विस्तृत रूप से प्रायद्वीपीय भारत के पठारी क्षेत्रों अथवा पर्वत श्रेणियों के साथ साथ देश के तटीय भागों में भी पाया जाता है। तो बॉक्साइट जो है वो तो पहाड़ों में तो पाया ही जाता है, ठीक है, पर्वत श्रेणियों में पाया जाता है, पठारी क्षेत्र में तो खनिज पाए ही जा रहे थे तो यहाँ तो पाया ही जाएगा, और साथ ही साथ तटीय भागों में जो भी जो है वो पाया जाता है। ओडिशा बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? ओडिशा बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक। और मैग्नीज का भी सबसे बड़ा उत्पादक क्या ओडिशा ही था? देखिए ओडिशा मैग्नीज का अग्रणी उत्पादक है, ठीक है। तो बॉक्साइट का भी अग्रणी उत्पादक कौन है? सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ओडिशा। कोई पूछेगा बॉक्साइट सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो कहाँ होता है भाई? ओडिशा में। कालाहांडी तथा संबलपुर अग्रणी उत्पादक है, ये दो जिले हैं जहाँ पे पाया जाता है कालाहांडी और संबलपुर। दो अन्य क्षेत्र हैं जो अपने उत्पादन को बढ़ा रहा है, वो है बोलनगीर तथा कोरापुट। ये कहाँ पे है? ये भी उड़ीसा में ही होंगे। झारखंड में लोहरदगा जिले की पैट पैटलैंड्स में इसके समृद्ध निक्षेप है। झारखंड में भी बॉक्साइट के भंडार है, कहाँ पे? लोहरदगा जिले की पेटलैंड्स में। इंपॉर्टेंट पॉइंट, लोहरदगा जिले की पेटलैंड्स में। गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र अन्य प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। किसके? बॉक्साइट के। गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र किसके अन्य उत्पादक राज्य हैं? बॉक्साइट के। गुजरात के भावनगर और जामनगर में इसके प्रमुख निक्षेप है। गुजरात के भावनगर और जामनगर में इसके प्रमुख निक्षेप है। छत्तीसगढ़ में बॉक्साइट निक्षेप अमरकंटक के पठार में पाए जाते हैं और इसी अमरकंटक के पठार में अमरकंटक की पहाड़ी से नदी निकलती है। कौन सी नदी? सोन नदी। और उसी सोन से बनता है सोन सैंड, जिसको सोन सैंड सोन सैंड लोग कहते हैं ना, वो वही सोन नदी का जो सैंड होता है, यानी सोन नदी का जो बालू होता है, उसी को हम कहते हैं सोन सैंड। लेकिन लोग उसको क्या कहते हैं? सोन सैंड के बालू हो, ठीक है। तो आप लोग पढ़े लिखे लोग हैं, आप लोग सोन सैंड नहीं बोलेंगे, सोन सैंड बोलेंगे, ठीक है। जबकि मध्य प्रदेश में कटनी, जबलपुर तथा बालाघाट में बॉक्साइट के महत्वपूर्ण निक्षेप है। मध्य प्रदेश में कहाँ कहाँ है बॉक्साइट के निक्षेप? कटनी, जबलपुर और बालाघाट में। महाराष्ट्र में कोलाबा, थाने, रत्नागिरी, सातारा, पुणे तथा कोल्हापुर। महाराष्ट्र में कोलाबा, थाने, रत्नागिरी, सातारा, पुणे तथा कोल्हापुर महत्वपूर्ण उत्पादक है। कर्नाटक, तमिलनाडु तथा गोवा बॉक्साइट के गौण उत्पादक है। थोड़ा बहुत बॉक्साइट जो है वो कर्नाटक, तमिलनाडु और गोवा में भी होता है, ठीक है। तांबा पे आते हैं। बिजली की मोटरें, ट्रांसफार्मर तथा जनरेटर्स आदि बनाने तथा विद्युत उद्योग के लिए तांबा का एक अपरिहार्य धातु है। आपके घर में भी कभी काम हुआ होगा तार का, तो ऐसी बात चली होगी कौन सा वायर लगाना है, एल्यूमिनियम वायर लगाना है कि कॉपर वायर लगाना है, ठीक है। और हर चीज़ में कोई भी उपकरण है अगर उसमें तांबा का इलेक्ट्रिक वाला चीज़ अगर तांबा का दिया हुआ है कॉयल, तो कहा जाता है कि हाँ इससे तांबा कितना अच्छा तांबा है ये वो। तो तांबा का उपयोग बिजली उद्योग में सबसे ज़्यादा किया जाता है, ठीक है। तो बिजली की मोटरें, मोटर का जो कॉयल वगैरह होता है अंदर, वो सारा तांबा का बना होता है। ट्रांसफार्मर में भी तांबा होता है, जनरेटर में भी होता है, पंखे में भी होता है।
और विद्युत उद्योग में जो नॉर्मल तारें होती हैं उसके अंदर भी तांबा का उपयोग किया जाता है। तो तांबा एक अपरिहार्य धातु है, यानी अनिवार्य धातु है, आवश्यक धातु है। यह एक मिश्र धातु योग आघातवर्ध तन्य धातु। आघात आघातवर्ध और तन्य का क्या मतलब होता है, ये बहुत पहले हम लोग पढ़ते हैं सेवन्थ एट्थ क्लास में। आघातवर्ध मतलब उसके ऊपर जब वार किया जाता है तो उसकी लंबाई बढ़ती है, उसको पीट पीट के उसकी लंबाई को बढ़ाया जा सकता है। तन्य मतलब होता है कि जल्दी टूटता नहीं, यही होता है मेरे ख्याल से। अगर कुछ गलत होगा तो करेक्ट कर दीजिएगा आप लोग, <coughs> सॉरी। आभूषणों को सुदृढ़ता प्रदान करने के स्वर्ण के साथ भी मिलाया जाता है। तो आभूषणों में मजबूती के लिए जल्दी टूटता नहीं है, इसलिए इसको सोने के साथ मिला के सोने की स्ट्रेंथ को, सोने की शक्ति को बढ़ाया जाता है, ठीक है। तांबा निक्षेप मुख्यतः झारखंड के सिंहभूमि जिले में पाया जाता है, मध्य प्रदेश के बालाघाट और राजस्थान के झुंझुनू एवं अलवर जिलों में पाया जाता है। खेतड़ी जो है वो शायद तांबा के लिए फेमस है राजस्थान में, खेतड़ी। एक बार मैं कंफर्म कर लेता हूँ, हालांकि मुझे लगता है कि सही है। खेतड़ी कॉपर प्रोजेक्ट जी, ठीक है। तो खेतड़ी जो है राजस्थान में, खेतड़ी, राजस्थान के खेतड़ी में तांबा के भंडार पाए जाते हैं। आभूषणों को सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए इसे स्वर्ण के साथ मिलाया जाता है। तांबा निक्षेप मुख्यतः झारखंड के सिंहभूम जिले में, मध्य प्रदेश के बालाघाट, राजस्थान के झुंझुनू, अलवर जिलों में पाया जाता है। तांबा के गौण उत्पादक राज्य कौन से हैं? तांबा के गौण उत्पादक है आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले का अग्निगुंडाला, कर्नाटक के चित्रदुर्ग तथा हासन जिले और तमिलनाडु का दक्षिणी आराकाट जिला है। अधात्विक खनिजों के बारे में अब हम बात करेंगे। अधात्विक खनिज कौन से हैं? धात्विक खनिजों के बारे में लगभग जितनी बातें थी वो की जा चुकी है। अब हम कहाँ आ जाएंगे? सीधा अधात्विक खनिज पे। भारत में उत्पादित उत्पादित अधात्विक खनिजों में अभ्रक महत्वपूर्ण है। स्थानीय खपत के लिए उत्पन्न किए जा रहे अन्य खनिज चूना पत्थर, डोलोमाइट तथा फॉस्फेट है। चूना पत्थर और डोलोमाइट जो है इनका उपयोग सीमेंट उद्योग में किया जाता है और अभ्रक का जो उपयोग है उसमें रंग उद्योग में किया जाता है और भी बहुत तरह के उपकरण बनाने में किए जाते हैं। अभ्रक अभ्रक का उपयोग तो उपयोग मुख्यतः विद्युत उपकरणों में, इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योगों में किया जाता है। इसे पतली चादरों में विघटित किया जा सकता है जो काफ़ी सख्त और सुनम्य होती है। भारत में अब अभ्रक मुख्यतः झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और राजस्थान में पाया जाता है। इसके पश्चात तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश आते हैं जहां अभ्रक पाया जाता है। झारखंड में उच्च गुणवत्ता वाला अभ्रक निचले हजारीबाग पठार की 150 किलोमीटर लंबी और 22 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में पाया जाता है। तो झारखंड में जो हाई क्वालिटी का अभ्रक है वो कहाँ पाया जाता है? हजारीबाग पठार के 150 किलोमीटर लंबे और 22 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में पाया जाता है। आंध्र प्रदेश में नेल्लोर जिले में सर्वोत्तम प्रकार के अभ्रक का उत्पादन किया जाता है। आंध्र प्रदेश में जो सबसे बढ़िया किस्म के अभ्रक का उत्पादन है वो नेल्लोर में किया जाता है। राजस्थान में अभ्रक की पट्टी लगभग 320 किलोमीटर लंबाई में जयपुर से भीलवाड़ा और उदयपुर के आसपास विस्तृत है। राजस्थान में अभ्रक की पट्टी लगभग 320 किलोमीटर लंबाई में जयपुर से भीलवाड़ा और उत्तर उदयपुर के आसपास विस्तृत है।
कर्नाटक के मैसूर व हासन जिले, तमिलनाडु के कोयम्बटूर, तिरुचिरापल्ली, मदुरई तथा कन्याकुमारी जिले, महाराष्ट्र के रत्नागिरी तथा पश्चिम बंगाल के पुरुलिया एवं बांकुड़ा जिलों में भी अभ्रक के निक्षेप पाए जाते हैं। तो ये सब आप लोग एक बार नोट कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है इसका। आगे आते हैं ऊर्जा संसाधनों के ऊपर। ऊर्जा उत्पादन के लिए खनिज ईंधन अनिवार्य है। ऊर्जा की आवश्यकता कृषि, उद्योग, परिवहन तथा अर्थव्यवस्था के अन्य खंडों में होती है। कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जैसे खनिज ईंधन जो जीवाश्म ईंधन के रूप में जाने जाते हैं, परमाणु ऊर्जा ऊर्जा के परंपरागत स्रोत है। ये परंपरागत स्रोत समाप्य संसाधन है, यानी समाप्त हो जाएंगे, ये हमेशा नहीं रहेंगे, ठीक है। अगले पेज में फिर से मैप है और इस मैप में क्या दिया गया है, अलौह धातुओं के बारे में, लोहा जिसमें नहीं है उन धातुओं के बारे में दिया गया है। इस मैप को भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। और यहाँ पे तांबा और बॉक्साइट का यहाँ पे दिया गया है, तांबा कहाँ पाया जाता है, बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है, ठीक है। तो इसको आप लोग थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं कोयला पे, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारा जो हमारे देश का अगर देखा जाए तो सत्तर प्रतिशत से अधिक जो बिजली है वो अभी भी कोयले से बनाई जा रही है, ठीक है। तो ऐसे तो कहा जाता है कि बिजली की ट्रेनें चल रही है तो डीजल वगैरह बच रहा है, पेट्रोल वगैरह बच रहा है, यानी नवीकरणीय संसाधन की बात हो रही है। लेकिन जो बिजली उत्पन्न भी हो रही है अभी, वो बिजली किससे उत्पन्न हो रही है? कोयला से उत्पन्न हो रही है। अभी हम सोलर एनर्जी या बाकी चीज़ों से अभी बिजली उत्पन्न कर पा रहे हैं, लेकिन इतना नहीं कर पा रहे हैं कि हाँ भाई कोयला बच रहा है और इसमें हम दूसरी चीज़ों से बिजली बना पा रहे हैं, ठीक है। हालांकि इसमें और काम किए जाने की ज़रूरत है। तो कोयला हमेशा से इंपॉर्टेंट है। तो कोयला महत्वपूर्ण खनिजों में से एक है जिसका मुख्य प्रयोग ताप विद्युत उत्पादन, ताप विद्युत उत्पादन में किसका उपयोग किया जाता है? कोयले का, तथा लौह अयस्क के प्रगलन के लिए किया जाता है। लौह अयस्क को गला के उससे लोहा निकालने के लिए कोयला का उपयोग किया जाता है। हर इंडस्ट्री में लगभग लगभग कोयले की ज़रूरत होती है। जहाँ एनर्जी की ज़रूरत होती है, ऊर्जा की ज़रूरत होती है, वहाँ कोयले की ज़रूरत होती ही है। कोयला मुख्य रूप से दो भूगर्भिक कालों के शैल क्रमों में पाया जाता है, जिनका नाम है गोंडवाना और टर्शरी निक्षेप। यानी दो तरह की चट्टानों में कोयला पाया जाता है। पहला कौन सा है? गोंडवाना, और दूसरा कौन सा है? टर्शियरी। टर्शियरी काल के जो चट्टान है उनमें कोयला का निक्षेप पाया जाता है। भारत में कोयला निक्षेपों का लगभग 80 प्रतिशत भाग जो है वो बिटुमिनस प्रकार का तथा गैर कोककारी को, गैर कोककारी श्रेणी का है। जो 80 प्रतिशत भाग है बिटुमिनस प्रकार का है और गैर कोककारी श्रेणी का है। एक कोकिंग कोल होता है, वो भारत में नहीं पाया जाता है, ठीक है। और बिटुमिनस एक अच्छा प्रकार है, बट इससे भी एक अच्छा प्रकार होता है एंथ्रासाइट। बट भारत में जो अधिकांश कोयला के भंडार है वो बिटुमिनस प्रकार का है। ये भी खराब नहीं है, ये भी अच्छा प्रकार है। यानी एंथ्रासाइट के बाद जो सबसे अच्छी क्वालिटी होती है वो बिटुमिनस ही होती है, ठीक है। गोंडवाना कोयले का प्रमुख संसाधन पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में अवस्थित कोयला क्षेत्रों में है। तो गोंडवाना कोयले का प्रमुख संसाधन कहाँ कहाँ है? पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश जिले में अवस्थित कोयला क्षेत्रों में है।
भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोंडवाना कोयला क्षेत्र दामोदर घाटी में स्थित है। दामोदर नदी जिस प्रकार कोसी नदी को भारत, सॉरी Bihar का शोक कहा जाता है, उसी प्रकार दामोदर नदी को एक समय में बंगाल का शोक कहा जाता था, लेकिन अब उस पर बांध बना दिया गया है। झारखंड के मैथन में बांध बना है और भी जगह बांध बनाए गए हैं जिससे वो नदी कंट्रोल में आ गई है। ये झारखंड बंगाल कोयला पट्टी में स्थित है। झारखंड और बंगाल की जो कोयला पट्टी है वो काफ़ी पुरानी कोयला पट्टी है। पश्चिम बंगाल के रानीगंज और झारखंड में झरिया वगैरह की जो कोयला की खाने हैं वो बहुत पुरानी खाने हैं, ठीक है। तो झारखंड बंगाल के कोयला पट्टी के प्रमुख कोयला क्षेत्र कौन कौन से हैं? रानीगंज, झरिया, बोकारो, गिरिडीह और करणपुरा, ये झारखंड में है। रानीगंज इसमें सिर्फ एक पश्चिम बंगाल में है, बाकी झरिया, बोकारो, गिरिडीह और करणपुरा कहाँ पे है? झारखंड में है। झरिया सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है, जिसके बाद रानीगंज आता है, ठीक है। तो सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है? झरिया, दूसरा रानीगंज, ठीक है। कोयले से संबंध अन्य नदी घाटियाँ गोदावरी, महानदी और सोन है, यानी कोयले से संबंध दूसरी नदी घाटियाँ जिसके घाटियों में कोयला पाया जाता है वो है गोदावरी, महानदी और सोन। सर्वाधिक महत्वपूर्ण कोयला खनन केंद्र मध्य प्रदेश में सिंगरौली और कोयला क्षेत्र का कुछ भाग उत्तर प्रदेश में भी आता है। छत्तीसगढ़ में कोरबा, उड़ीसा में तलचर तथा रामपुर, महाराष्ट्र में चांदा, वर्धा, कामटी और बांदेर, तेलंगाना में सिंगरेनी व आंध्र प्रदेश में पांडुर है, ठीक है। उससे पहले हम थोड़ा देख लेते हैं सिंगरेनी में खनन कर्मियों के बचाव हेतु चिड़िया, ये आप लोग पढ़ लेंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कहानी टाइप का है, ठीक है। इसके बाद ये जो नेवेली का कोल फील्ड है, नेवेली कहाँ पे है? केरल में है, तमिलनाडु में है या केरल में है? तमिलनाडु में है मेरे ख्याल से। नेवेली का कोल फील्ड, यहाँ पे लिग्नाइट किस्म का कोयला पाया जाता है, तो ये कोयले की खदान को दिखाया जा रहा है, ठीक है। सर्वाधिक महत्वपूर्ण कोयला खनन केंद्र मध्य प्रदेश में कौन सा है? सिंगरौली। यहाँ से सबसे ज़्यादा कोयला का खनन किया जाता है। भंडार कहीं और भले पाए जाते हों, लेकिन सबसे ज़्यादा कोयला खनन, सर्वाधिक महत्वपूर्ण कोयला खनन केंद्र मध्य प्रदेश में सिंगरौली है। और यहाँ पे आपको इस वाले मैप में आपको परंपरागत ऊर्जा स्रोत के भंडार मिल जाएंगे, इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे। और इसमें देखिए मैप पे पढ़ने से ये फ़ायदा होता है ना कि मैप पे जब आप पढ़ेंगे तो ये ये मैप ध्यान में रहता है, अगर बार बार देखेंगे तो यह ध्यान में रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग थे कोयला क्षेत्र कुछ भाग उत्तर प्रदेश में भी आता है, यानी कि मध्य प्रदेश में कौन सा भाग था? सिंगरौली। यहाँ पे मध्य प्रदेश में सिंगरौली था और वो बढ़ के कहाँ तक आ गया था? उत्तर प्रदेश तक। कोयला क्षेत्र का कुछ भाग उत्तर प्रदेश में भी आता है। छत्तीसगढ़ में कोरबा, उड़ीसा में तलचर और रामपुर, महाराष्ट्र में चांदा, वर्धा, कामटी और बांदेर, तेलंगाना में सिंगरेनी व आंध्र प्रदेश में पांडुर। ये क्या है? को, ये सारे कोयला क्षेत्र हैं। टर्शियरी कोयला कहाँ पाया जाता है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय तथा नागालैंड में भी पाया जाता है। तो देख रहे हैं पहाड़ी इलाकों में भी कोयला पाया जाता है।
यह दरानगिरी, चेरापूंजी, मेवलांग तथा लैंगरिन ये सारे मेघालय में हैं। माकुम, जयपुर तथा उत्तरी असम में भी नजीरा, नामचिक, नामफुक, ये नजीरा, नामचिक, नामफुक ये जो है अरुणाचल प्रदेश में है तथा कालाकोट जम्मू कश्मीर में भी निष्कर्षित किया जाता है। तो कोयला देखिए लगभग हर क्षेत्र में पाया जा रहा है। झारखंड और मध्य प्रदेश के पठारों में भी पाया जा रहा है और सुदूर पर्वतों में भी कोयला पाया जा रहा है और दक्षिण में तमिलनाडु वगैरह में भी नेवेली की जो खाने हैं वहाँ पर भी कोयला पाया जा रहा है। तो लगभग पूरे भारत में कोयला का विस्तार है। इसके अतिरिक्त भूरा कोयला या लिग्नाइट तमिलनाडु के तटीय भागों पौंडीचेरी, गुजरात और जम्मू कश्मीर में भी पाया जाता है। भूरा कोयला या लिग्नाइट ये सबसे ज़्यादा धुआं करता है, सबसे मतलब कम किस्म का ये कोयला होता है, सबसे कह लीजिए बेकार किस्म का कोयला होता है। बेकार होता है इसका मतलब ये नहीं कि इसका कोई यूज़ नहीं है, यूज़ भी है, लेकिन ये सबसे निम्न किस्म का कोयला होता है। तो ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? पौंडीचेरी, गुजरात और जम्मू कश्मीर में भी पाया जाता है। पेट्रोलियम के बारे में बात करेंगे, आप लोग को पता ही है कितना इंपॉर्टेंट है, ये बोलना भी ज़रूरी नहीं है कि पेट्रोलियम आज के टाइम में कितना इंपॉर्टेंट है। कच्चा पेट्रोलियम द्रव और गैसीय अवस्था के हाइड्रोकार्बन से युक्त होता है। इसकी रासायनिक संरचना रंगों और विशिष्ट घनत्व में भिन्नता पाई जाती है। यह मोटर वाहनों, रेलवे, वायुयानों के अंदर दहन ईंधन के लिए ऊर्जा का एक अनिवार्य स्रोत है। इसके अनेक सह उत्पाद पेट्रो रसायन यानी जो मोबिल वगैरह होता है ना, मोबिल वगैरह हो गया, उसके अलावा लुब्रिकेंट वगैरह हो गया, जैसे कि उर्वरक, कृत्रिम रबर, कृत्रिम रेशे, दवाइयाँ, वैसलीन, स्नेहक, मोम, साबुन तथा अन्य सौंदर्य सामग्री में भी प्रक्रमित किए जाते हैं। वैसलीन में आपको देखते हैं लिखा होता है पेट्रोलियम जेली, तो वो पेट्रोलियम से ही बनता है वैसलीन, ठीक है। और इसमें देखिए कितना इंपॉर्टेंट है पेट्रोलियम की अपनी दुर्लभता और विविध उपयोगों के लिए पेट्रोलियम को तरल सोना कहा जाता है, यानी कि लिक्विड गोल्ड कहा जाता है। तो कोई पूछेगा लिक्विड गोल्ड किसे कहा जाता है, तो पेट्रोलियम को कहा जाता है लिक्विड गोल्ड। अपरिष्कृत पेट्रोलियम टर्शरी युग की अवसादी शैलों में पाया जाता है। अपरिष्कृत पेट्रोलियम का क्या मतलब है? मतलब जो पेट्रोलियम अभी यूज़ करने लायक नहीं हुआ है उसको साफ करके तब यूज़ करेंगे, उसके अंदर से अशुद्धियाँ निकाल के तब वो यूज़ लायक बनेगा। तो अपरिष्कृत पेट्रोलियम टर्शरी युग की अवसादी शैलों में पाया जाता है। टर्शरी युग क्या है? ये चट्टानों का युग है, ठीक है। कौन से युग की चट्टानें? ये जो ये जो हमने देखा था ना, ये वाला इसी में है, ठीक है, इस युग के बारे में बात की जा रही है। तो टर्शरी युग की अवसादी शैलों में पाया जाता है। व्यवस्थित ढंग से तेल अन्वेषण और उत्पादन, यानी प्रॉपर ढंग से तेल का निकालना और उस तेल का उत्पादन करना 1956 में तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना के बाद हुआ। तो तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना कब हुई? 1956 में। तब तक असम में डिगबोई एकमात्र तेल उत्पादक क्षेत्र था, लेकिन 1956 के बाद परिदृश्य बदल गया। सबसे पहला तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा था? असम का डिगबोई। हाल ही के वर्षों में देश के दूरतम पश्चिमी एवं पूर्वी तटों पर तेल निक्षेप पाए गए। अभी भारत में सबसे लेटेस्ट जो तेल निक्षेप पाए गए हैं वो राजस्थान में पाए गए हैं, ठीक है। असम में डिगबोई नाहरकटिया तथा मोरान महत्वपूर्ण तेल उत्पादक क्षेत्र हैं। गुजरात में प्रमुख तेल क्षेत्र अंकलेश्वर, कालोल, मेहसाणा, नावागम, कोसाम्बा तथा लुनेज है। मुंबई हाई जो मुंबई नगर से 160 किलोमीटर दूर अपतटीय क्षेत्र में पड़ता है। मुंबई हाई के बारे में ऊपर बताया था ना, पश्चिमी भाग में मुंबई तट से 176 किलोमीटर दूर, 160 किलोमीटर दूर यहाँ पे लिखा हुआ है। 176 किलोमीटर दूर पश्चिम में एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है कारखाने टाइप का, वो समुद्र के अंदर पायो पे खड़ा है, ठीक है, और वहाँ से तेल निकाला जाता है। तो ये जो मुंबई हाई है 160 किलोमीटर दूर अपतटीय क्षेत्र में पड़ता है। इसकी खोज कब हुई थी? 1973 में खोजा गया था, वहाँ 1976 से उत्पादन प्रारंभ हो गया। तेल एवं प्राकृतिक गैस को पूर्वी तट पर कृष्णा, गोदावरी तथा कावेरी के बेसिनों में अन्वेषणात्मक कूपों में पाया जाता है। तेल और प्राकृतिक गैस जो है वो पूर्वी तट, पूर्वी तट का एक और नाम कौन सा है? कोरोमंडल तट। और पश्चिमी तट का एक और नाम कौन सा है? मालाबार तट। कृष्णा, गोदावरी तथा कावेरी के बेसिनों में भी अन्वेषणात्मक कूपों में पाया जाता है थोड़ा बहुत तेल एवं प्राकृतिक गैस। कूपों से निकाला गया तेल अपरिष्कृत तथा अनेक अशुद्धियों से परिपूर्ण होता है। इसे सीधे प्रयोग में नहीं लाया जा सकता, इसको शोधित किए जाने की आवश्यकता होती है। भारत में दो प्रकार के तेल शोधन कारखाने हैं, ये पहला है क्षेत्र आधारित, दूसरा है कौन सा? बाजार आधारित। डिगबोई तेल शोधन कारखाना क्षेत्र उधार आधारित तथा बरौनी बाजार आधारित तेल शोधन कारखाने के उदाहरण है। भारत में बस एक ही बड़े आधार का जो तेल शोधन कारखाना है वो बरौनी में है। बरौनी इंडस्ट्रियल एरिया है, काफ़ी बढ़िया एरिया है, कभी आप जाके देख सकते हैं। तो बरौनी में एकमात्र इंडियन ऑयल का जो है तेल शोधन कारखाना है और सबसे पुराना तेल शोधन कारखाना तो डिगबोई में सबसे पहले तेल मिला था, तो सबसे पहले तो उधर ही होगा, डिगबोई तेल शोधन कारखाना हो गया। और Bihar में, मैं भारत बोल रहा था क्या, Bihar में बरौनी का एक ही, मतलब बरौनी में एक ही जो है तेल शोधन कारखाना है जो कि बहुत फेमस है। हम लोग के पास उद्योगों के नाम पर थोड़ा बहुत इधर बरौनी वगैरह के आसपास में ही बचा है। अगर देखा जाए कल कारखाने में भी तो यही एक दो बचे हुए हैं जो बड़े स्तर के आ, मतलब नामी है। बरौनी में तेल शोधन कारखाना है Bihar में। प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम के भंडार के साथ पाई जाती है और जब कच्चे तेल को सतह पर लाया जाता है तो यह मुक्त हो जाती है। तो मतलब जहाँ पे पेट्रोलियम पाया जाता है ना वहाँ पे प्राकृतिक गैसें भी पाई जाती है। जब पेट्रोलियम निकाला जाता है तो उसके साथ साथ प्राकृतिक गैसें भी निकलती है। इसका उपयोग औद्योगिक ईंधन के रूप में किया जा सकता है। जो आप सीएनजी वगैरह सुनते हैं ना, ये, ये प्राकृतिक गैस ही होता है। उसका फुल फॉर्म क्या होता है? सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैसेस। ठीक है, अब लिख देते हैं CNG, CNG compressed natural gas. ये हो गया आपका सीएनजी का full form, compressed natural gas. तो ये किसके साथ निकलता है? पेट्रोलियम रहता है, पेट्रोलियम के साथ ही निकलता है। इसका उपयोग बिजली क्षेत्र में ईंधन के रूप में बिजली पैदा करने के लिए, उद्योगों में हीटिंग के उद्देश्य के लिए रासायनिक, पेट्रोकेमिकल और उर्वरक उद्योगों में कच्चे माल के रूप में किया जाता है। किसका उपयोग? प्राकृतिक गैस का उपयोग बिजली क्षेत्र में किया जाता है। उद्योगों में हीटिंग के लिए आज तो ऑटो वगैरह भी चल रहा है, सीएनजी वाले ऑटो, कार वगैरह भी चल रही है, उसमें सीएनजी का टैंक लगाया जाता है और उसके बाद उससे ऊर्जा ली जाती है, उससे मतलब चलाया जाता है उसको, ठीक है। तो इसके अलावा किस किस उद्योग में होती है? बिजली पैदा करने के लिए, उद्योगों में हीटिंग के उद्देश्य से, कोई भी चीज़ को हीट करने के लिए, रासायनिक, पेट्रोकेमिकल और उर्वरक उद्योगों में कच्चे माल के रूप में। क्या पेट्रोकेमिकल मतलब पेट्रोलियम से जो केमिकल निकलता है जिस तरीके के, उसमें हो, वो होता है पेट्रोकेमिकल। गैस के बुनियादी ढांचे में विस्तार और स्थानीय शहर गैस वितरण सीओडी नेटवर्क के विस्तार के साथ प्राकृतिक गैस पसंदीदा परिवहन ईंधन सीएनजी और घरों में खाना पकाने के ईंधन पीएनजी के रूप में भी उभर रहा है। जो एलपीजी होता है वो भी तो पेट्रोलियम गैस ही है। भारत के प्रमुख गैस भंडार मुंबई हाई और अन्य संबद्ध क्षेत्र पश्चिमी तट पर पाए जाते हैं, जिनको खंभात बेसिन, खंभात की खाड़ी, ठीक है, पाए जाने वाले क्षेत्र संपूरित करते हैं। पूर्वी तट पर कृष्णा गोदावरी बेसिन में प्राकृतिक गैस के भंडार की नई नई खोज की गई है। तो कहाँ कहाँ पाई जाती है? मुंबई हाई, क्योंकि पेट्रोलियम मिलता है और हमको पता है कि पेट्रोलियम के अंदर से ही नेचुरल गैसेस भी निकलती है, प्राकृतिक गैसेस भी निकलती है, तो मुंबई हाई हो गया। और दूसरे संबद्ध क्षेत्र पश्चिमी तट में पाए जाते हैं प्रमुख जो गैस के भंडार हैं। इसमें खाना पकाने का ईंधन हो गया पीएनजी और परिवहन ईंधन हो गया सीएनजी, ठीक है। पूर्वी तट पर कृष्णा गोदावरी बेसिन में प्राकृतिक गैस के नए भंडार की खोज की गई है। अब आ गए सीधा अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत, और यही है फ्यूचर भाई, यही फ्यूचर है। मतलब अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत मतलब जीवाश्म आधारित और पेट्रोलियम आधारित, कोयला आधारित जो ऊर्जा स्रोत है उनको छोड़कर बाकी कौन-कौन से ऊर्जा स्रोत है उनके विषय में अब बात किया जाएगा, ठीक है। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तथा नाभिकीय ऊर्जा यानी परमाणु ऊर्जा जो यूरेनियम और इन सारी चीज़ों से बनता है, यूरेनियम, प्लूटोनियम और ये सब जो रेडियो एक्टिव मेटल्स होते हैं ना, उससे बनता है। नाभिकीय ऊर्जा जैसे जीवाश्म ईंधन के स्रोत समाप्य कच्चे माल का प्रयोग करते हैं। समाप्य यानी जो समाप्त होने योग्य है, जो समाप्त हो जाएगा भविष्य में। सतत सतत पोषणीय ऊर्जा के स्रोत। सतत पोषणीय ऊर्जा मतलब क्या हुआ? सतत पोषणीय ऊर्जा का मतलब हुआ कि लगातार हम इसका यूज कर सके और इसको रिन्यू किया जा सके। मतलब एक, एक ऐसा नहीं हुआ कि खत्म हो गया तो फिर नहीं मिलेगा, मतलब खत्म हो कितना भी करो, जैसे सूर्य का प्रकाश हो गया, सूर्य का प्रकाश अभी कुछ लाख सालों तक तो खत्म नहीं ही होगा, तो सूर्य का प्रकाश जितना मन करे उतना यूज़ कर लो। पानी से जो ऊर्जा बनाई जाती है उसमें सिंपल पानी गिरता है टरबाइन पे, टरबाइन घूमता है, बिजली बनती है। पानी गिरते रहेगा, टरबाइन चलते रहेगा, ठीक है। तो ये सतत पोषणीय ऊर्जा इसी को कहा जाता है कि लगातार ऊर्जा को हम यूज़ कर पाएँ, और इसके मतलब ऐसा नहीं कि भंडार सीमित है कि जो खत्म हो जाए, जो कि किसमें थे, परंपरागत ऊर्जा में। तो इसको कहते हैं सतत पोषणीय ऊर्जा के स्रोत ही नवीकरणीय योग्य स्रोत हैं, जैसे सौर ऊर्जा यानी सूर्य की ऊर्जा, पवन ऊर्जा यानी पवन चक्कियों को घुमाकर जो बिजली हम पैदा करते हैं वो वाली चीज़, जल ऊर्जा जैसा मैंने अभी बताया कि टरबाइन पे जल गिरता है और उससे टरबाइन घूमता है, बिजली उत्पन्न होती है। भूतापीय ऊर्जा था जैव भार, बायोमास, जो मोदी जी कह रहे थे ना कि मीथेन जो नाली का जो नाली से जो मीथेन गैसें निकलती है, मीथेन एक खतरनाक गैस होती है, लेकिन उसको बायोगैस के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं। बहुत पहले एक गोबर गैस का वो आया था, कॉन्सेप्ट आया था, बहुत फेमस हुआ था। तो गोबर गैस किससे बनती थी? उससे मीथेन ही निकलती थी, ठीक है, तो वो यूज़ होता था। यह ऊर्जा स्रोत अधिक समान रूप से वितरित तथा पर्यावरण के अनुकूल है। अपरंपरागत स्रोत अधिक आरंभिक लागत के बावजूद अधिक टिकाऊ, पारिस्थितिक अनुकूल तथा सस्ती ऊर्जा उपलब्ध कराते हैं। सबसे बड़ी बात होती है कि अपरंपरागत स्रोत क्या होता है ना, इसमें ये टिकाऊ होते हैं, परिस्थिति के अनुकूल होते हैं। परिस्थिति के अनुकूल मतलब ये पर्यावरण को किसी तरीके से नुकसान नहीं पहुंचाते। कोयला जलेगा पर्यावरण को नुकसान पहुंचेगा, ठीक है। और सस्ती ऊर्जा, क्योंकि नवीकरणीय स्रोत है तो जितना मतलब जो उसका कॉस्ट है, मशीनरी का कॉस्ट है, वो छोड़ के बाकी इसमें कुछ खास खर्चा होता नहीं है। आप अपने घर पर भी अगर सोलर का वो लगवा लो ना, तो एक बस बैटरी का खर्चा आएगा। एक बार बैटरी लगा लोगे तो वो बैटरी तीन चार साल तक चलती है, पाँच साल तक चलती है वो बैटरी, बस उतना खर्चा आएगा। बाकी आप जितना उस बैटरी को चार्ज करके उसको यूज़ कर लो, ठीक है। तो बहुत सस्ती ऊर्जा होती है अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत, ठीक है। आगे तेल शोधन कारखानों का यह मैप छोटा सा दिया हुआ है। देखो Bihar में बस एकमात्र ये बरौनी में बचा हुआ है, ये वाला जो एरिया है बरौनी में। और बाकी देखो गुवाहाटी में ये बोंगाई गांव वगैरह है, नुमालीगढ़ है, डिगबोई है, ये सारा इलाका असम वाला जो सारा सारा इलाका है, यहाँ पे तेल पाया जा रहा है। यहाँ जामनगर और ये गुजरात में है, वड व, वाडीनर, वडनगर होता है शायद, जामनगर और यहाँ पे वाडीनर, वडनगर होता है, एक बार कंफर्म कर लेना आप लोग। उसके अलावा ये कोयली में भी है, यहाँ पर भी क्या पाया जा रहा है, यहाँ पे तेल शोधन कारखाने हैं। और बाकी आप इसको एक बार याद रखेंगे, पूर्वी तट पर काफ़ी सारे हैं, हल्दिया पश्चिम बंगाल, पारादीप उड़ीसा, विशाखापट्टनम आपको हो गया आंध्र प्रदेश में, तातीपाका ये भी आंध्र प्रदेश में हो गया, चेन्नई आपको हो गया, तमिलनाडु में नागापट्टिनम ये तमिलनाडु में हो गया, इधर केरल में कोच्चि हो गया, मंगलुरु हो गया, ये कर्नाटक में हो गया, मुंबई के पास भी है तेल शोधन कारखाने। तो हर जगह लगभग पाए जा रहे हैं। और सबसे आप देखो ये किनारे किनारे वाले जगह पे ही पाए जा रहे हैं। यहाँ राजस्थान में भी किनारे से आप लेकर पूरा देखो, मुंबई में है, कर्नाटक में है, सारे राज्यों में है यार, तमिलनाडु में भी है, और फिर आपको इधर सॉरी केरल में भी है, तमिलनाडु में भी है, इसके ऊपर आंध्र प्रदेश वगैरह में भी है, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल और पूरा किनारे किनारे चले जाओ असम तक उधर भी है। फिर इधर किनारे आ जाओ, नेपाल के नीचे हमारा Bihar है, इधर भी है, उत्तर प्रदेश, मतलब हर हर स्टेट में लगभग एक एक है। इधर जम्मू कश्मीर को अगर छोड़ दिया जाए तो उसके नीचे हरियाणा में भी है, पंजाब में भी है, उत्तर प्रदेश में भी है, हर जगह है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना आप इसको कि कहाँ कहाँ है, ठीक है, तेल शोधन कारखाने। आगे बढ़ते हैं, तो इसमें कुछ पेपर्स के कटिंग दिए हुए हैं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो बताया गया है कि अपारंपरिक स्रोतों से 2000 मेगावाट बिजली पैदा होगी, ये कभी का एक दसवीं योजना के अंत तक अक्षय ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा इसी को कहते हैं, नवीकरणीय जो ऊर्जा होती है ना, इसी को हम कहेगा क्या कहते हैं, अक्षय ऊर्जा। तो इसका उत्पादन बढ़कर ग्यारह हज़ार मेगावाट हो जाएगा। तो ये आप लोग एक बार देख लेंगे। आगे चलते हैं हम लोग नाभिकीय ऊर्जा पर, ठीक है। नाभिकीय ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा।
हाल ही के वर्षों में नाभिकीय ऊर्जा व्यवहार्य स्रोत के रूप में उभरा है। नाभिकीय ऊर्जा के उत्पादन में प्रयुक्त होने वाले महत्वपूर्ण खनिज कौन से है? यूरेनियम और थोरियम। प्लूटोनियम जो है उसका उपयोग किया जाता है, ये भी नाभिकीय ऊर्जा का ही स्रोत है, लेकिन इसका उपयोग बॉम्ब वगैरह बनाने में किया जाता है। जो परमाणु बम बनते हैं ना, एटम बम्स जो बनते हैं, उसमें न्यूक्लियर मिसाइल्स वगैरह बनती है। न्यूक्लियर बॉम्ब्स होते हैं मिसाइल्स में, तो मतलब बॉम्ब रख के रखने के बाद ही वो मिसाइल जो है न्यूक्लियर मिसाइल बनती है, ठीक है। यूरेनियम के निक्षेप कहाँ पाए जाते हैं? तो धारवाड़ शैलों में यूरेनियम के निक्षेप पाए जाते हैं। भौगोलिक रूप से यूरेनियम अयस्क सिंहभूम तांबा पट्टी के साथ अनेक स्थानों पर मिलते हैं। सिंहभूम कहाँ है भाई? सिंहभूम है झारखंड में। यह राजस्थान के उदयपुर, अलवर, झुंझुनू जिलों, मध्य प्रदेश के दुर्ग जिले, महाराष्ट्र के भंडारा जिले तथा हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में भी पाया जाता है। तो ये जो नाभिकीय ऊर्जा है कहाँ कहाँ पाया जाता है? झारखंड में पाया जा रहा है सिंहभूम के तांबा पट्टी के साथ, राजस्थान में बहुत ज़्यादा पाया जा रहा है अलग अलग जगहों पर, उदयपुर, अलवर, झुंझुनू, मध्य प्रदेश के फिर दुर्ग जिले में पाया जा रहा है, महाराष्ट्र में भंडारा जिले में पाया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में पाया जा रहा है। कुल्लू मनाली आप जो सुनते हैं ना, वहाँ पे कुल्लू और मनाली पास पास में है। थोरियम मुख्यतः केरल के तटीय क्षेत्र की पुलिन बीच में बालू में मोनाजाइट एवं इल्मेनाइट से प्राप्त किया जाता है। थोरियम जो है केरल के तटीय क्षेत्र पुलिन बीच के बालू में मोनाजाइट और इल्मेनाइट से प्राप्त किया जाता है। विश्व के सबसे समृद्ध मोनाजाइट निक्षेप केरल के पालाक्कड़ तथा कोलाम जिलों, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम तथा ओडिशा में महानदी के डेल्टा में पाए जाते हैं। तो विश्व के सबसे बढ़िया मोनोजाइट के निक्षेप केरल के पालाक्कड़, कोलाम जिलों, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम और उड़ीसा में महानदी के नदी नदी डेल्टा में जो है वो पाए जाते हैं। परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना 1948 में की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारे एग्जाम में पूछता है। और इस दिशा में प्रगति उन्नीस सौ, प्रगति उन्नीस सौ चौवन में ट्राम्बे परमाणु ऊर्जा संस्थान की स्थापना के बाद हुई। तो ट्राम्बे परमाणु ऊर्जा संस्थान की स्थापना हुई उन्नीस सौ चौवन में, जिसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, ये किनके नाम पर बनाया गया था? भारत के बेहतरीन वैज्ञानिक डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के नाम पर बनाया गया था। इसके रूप में पुनः नामित किया गया। महत्वपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा परियोजनाएं तारापुर महाराष्ट्र, कोटा के पास रावतभाटा राजस्थान, कलपक्कम तमिलनाडु, नरोरा उत्तर प्रदेश, कैगा कर्नाटक और काकरापाड़ा गुजरात में है। तो महत्वपूर्ण नाभिकीय ऊर्जा परियोजनाएं कौन कौन सी है? तारापुर महाराष्ट्र, ये शायद भारत की सबसे पुरानी वाली है, यहाँ पे अप्सरा रिएक्टर है if I am not wrong. Kota के पास रावतभाटा, कलपक्कम तमिलनाडु, नरोरा उत्तर प्रदेश, कैगा कर्नाटक और काकरापाड़ा गुजरात में। अब आते हैं सोलर एनर्जी पे, सौर ऊर्जा। फोटोवोल्टाइक सेलों से विपाशित सूर्य की किरणों को ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है, इसे सौर ऊर्जा के नाम से जाना जाता है। सौर ऊर्जा को काम में लाने के लिए जिन दो प्रक्रमों को बहुत ही प्रभावी माना जाता है वो है फोटोवोल्टाइक और सौर तापीय प्रौद्योगिकी। अन्य सभी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की अपेक्षा सौर तापीय प्रौद्योगिकी अधिक लाभप्रद है। यह लागत प्रतिस्पर्धी, पर्यावरण अनुकूल और निर्माण में आसान है। नॉर्मल आप एक सोलर पैनल लगवाइए और एक बैटरी लाइए और अपना बिजली जलाइए। एक छोटा सा इन्वर्टर भी लगेगा जिससे आप एसी बिजली आप ले सकते हैं, नहीं तो आप डीसी बल्ब लगा के आप उस बैटरी से डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उस डीसी को अगर एसी में कन्वर्ट करना है तो आपको एक छोटा सा इन्वर्टर लगेगा। बहुत कम खर्चा है। बैटरी, सोलर और इन्वर्टर तीनों मिला के अगर देखा जाए तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये का खर्चा होता है। और एक बार ये खर्चा जब कर दिए तो फिर तीन साल, चार साल, पाँच साल आराम से चलेगा। पाँच साल के बाद अगर बैटरी आपकी डेड हो जाती है तो फिर आपको एक छोटा सा नया बैटरी लेना पड़ेगा, जो अभी अभी पाँच हज़ार से लेके पंद्रह बीस हज़ार तक आपके यूज़ के अनुसार जो बैटरी का साइज़ है वो हो सकता है। सौर ऊर्जा कोयला अथवा तेल आधारित संयंत्रों की अपेक्षा सात प्रतिशत अधिक और नाभिकीय ऊर्जा से दस प्रतिशत अधिक प्रभावी है। यह सामान्यतः हीटरों, फसल शुष्ककों, क्रॉप ड्रायर यानी फसल को सुखा सुखाने के लिए इसको यूज किया जा सकता है। कुकर जो होता है सोलर कुकर भी होता है खाना बनाने के लिए आदि जैसे उपकरणों में अधिक प्रयोग की जाती है। भारत के पश्चिमी भागों, गुजरात और राजस्थान में सौर ऊर्जा के विकास की अधिक संभावनाएं हैं। क्यों अधिक संभावनाएं हैं? क्योंकि यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, यहाँ सूर्य की किरणें बिल्कुल सीधी पड़ती है और सालों भर लगभग गर्मी का मौसम रहता है, तो यहाँ सोलर काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है। राजस्थान के रेगिस्तान में तो भाई सालों सालों भर धूप निकल रही है, ले जाके वहाँ पूरा राजस्थान का जो राजस्थान है सोलर से कवर करवा दीजिए और वहाँ से जो भी बिजली मिल रही है उसको यूज़ कीजिए। हालांकि बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा, लेकिन भविष्य में ऐसा करना पड़ेगा क्योंकि है नहीं, खनिज संसाधन जो है वो ख़त्म होते जाएंगे, तो ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी हमको। ठीक है, अब आते हैं पवन ऊर्जा पे। पवन ऊर्जा पूर्ण रूपेण प्रदूषण मुक्त और ऊर्जा की असमाप्य स्रोत है। पवन ऊर्जा जो है ये पूरी तरह प्रदूषण से मुक्त है। अगर आप देखें सौर ऊर्जा में भी जो आप बैटरी वगैरह यूज़ कर रहे हैं ना, तो बैटरी जब डेड होगी तो वो थोड़ा बहुत प्रदूषण तो फैलाएगी, क्योंकि उसके अंदर जो हमारे जो नॉर्मल बैटरीज होती है ना, ये लेड बैटरी होती है। ठीक है, तो प्रदूषण तो थोड़ा सा फैलता ही, लेकिन पवन ऊर्जा अगर देखा जाए तो पूर्ण रूप से प्रदूषण मुक्त है। पवन चक्कियाँ लगाइए, टरबाइन घूमेगी, बिजली उत्पन्न होगी। तो ये ऊर्जा का असमाप्य स्रोत है, खत्म कभी नहीं होगा। प्रवाहित पवन से ऊर्जा को परिवर्तित करने की अभियांत्रिकी बिल्कुल सरल है। मतलब पवन से बिजली बनाने की जो टेक्निक है, ऊर्जा में परिवर्तित करने की जो टेक्निक है वो बहुत सरल है। पवन की गतिज ऊर्जा को टरबाइन के माध्यम से विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है। सममार्गी पवनों, पछुआ पवनों जैसे स्थानीय पवन, स्थायी पवन प्रणाली और मानसून पवनों को ऊर्जा के स्रोत के रूप में प्रयोग किया गया है। इनके अलावा स्थानीय हवाओं, स्थलीय और जलीय पवनों में भी विद्युत पैदा करने के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है। भारत ने पहले से ही पवन ऊर्जा का उत्पादन आरंभ कर दिया है। पवन ऊर्जा के लिए राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र तथा कर्नाटक में अनुकूल परिस्थितियां विद्यमान है। ये ज़्यादातर वहाँ पाई जाएगी ना जहाँ सालों भर हवाएं चलती रहती हैं। ठीक है, हमारे यहाँ गर्मी में हवाएं बिल्कुल बंद हो जाती हैं, तो उस समय तो ये नहीं हो पाएगा। समुद्र तटीय इलाकों में जो हवाएं हैं वो काफ़ी तेज़ चलती हैं, हमेशा हवा चलते रहती है, तो उन इलाकों में आप ले जाके पवन चक्कियाँ लगा सकते हैं और उससे बड़े ही आराम से बिजली जो है वो उत्पन्न कर सकते हैं। ठीक है, अब आगे आते हैं ज्वारीय और तरंग ऊर्जा के ऊपर।
महासागरीय धाराएं ऊर्जा के अपरिमित भंडारगृह हैं। सत्रहवीं एवं अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ से ही अविरल ज्वारीय तरंगों और महासागरीय धाराओं से अधिक ऊर्जा तंत्र बनाने के निरंतर प्रयास जो है वो जारी है। भारत के पश्चिमी तट पर वृहद ज्वारीय तरंगें उत्पन्न होती है। मतलब पश्चिमी तट के जो समुद्र में ना ज्वारीय तरंग उत्पन्न होती है। यद्यपि भारत के पास तटों के साथ ज्वारीय ऊर्जा विकसित करने की व्यापक संभावना है, परंतु अभी तक इनका उपयोग नहीं किया गया है। तो एक क्षेत्र यहाँ पर भी है जहाँ से आप ऊर्जा उत्पन्न कर सकते हैं, बट अभी बहुत कम काम किया गया है, क्योंकि समुद्र की जो ज्वार भाटा आते हैं ना, जो तरंगे आती है, उसमें काफ़ी ज़्यादा एनर्जी होती है। कभी आप समुद्र तट पर जाओ ना तो आपको फील होगा वो एनर्जी कि कितना ज़्यादा इसमें पावर होती है, ठीक है। तो उसको आप बिजली के रूप में, ऊर्जा के रूप में यूज़ कर सकते हैं, पर अभी तक भारत में मतलब किया नहीं गया है, इस क्षेत्र पर कोई विशेष ध्यान दिया नहीं गया है, ठीक है। अब आते हैं भूतापीय ऊर्जा के ऊपर। भूतापीय ऊर्जा क्या है भाई? जब पृथ्वी के गर्भ से मैग्मा निकलता है, ठीक है, जब ज्वालामुखी का विस्फोट होता है तो आपको पता है कि उसके अंदर से लाल लाल पिघला हुआ क्या निकलता है, मैग्मा। और यही मैग्मा जब पिघल के जब जम जाता है तो कौन सी चट्टानें बनती है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, आग्नेय चट्टानें। मैग्मा जो होता है वो आग, जो मेटल होता है ना पृथ्वी के अंदर जो मेटल वगैरह होता है वो एकदम पिघले हुए स्टेट में रहता है, वो बाहर निकलता है और वो पिघल के क्या बनता है, वो बनता है आग्नेय चट्टान। तो पृथ्वी के गर्भ से मैग्मा निकलता है तो अत्यधिक ऊष्मा निर्मुक्त होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। इस ताप ऊर्जा को सफलतापूर्वक काम में लाया जा सकता है और इसे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। इसके अलावा गीजर कूपों से निकलते गर्म पानी से ताप ऊर्जा पैदा की जा सकती है। गीजर कूप वो होते हैं कि पृथ्वी के अंदर से जल निकलता है, लेकिन वो जल कैसा होता है, गर्म होता है। राजगीर वगैरह कभी गए हों तो वहाँ पे गर्म पानी के कुंड है, उस टाइप का कुछ होता है कि गर्म पानी उससे निकलते रहता है। तो इसे ताप ऊर्जा पैदा की जा सकती है। इसे लोकप्रिय रूप में भूतापीय ऊर्जा के नाम से जानते हैं। इसी ऊर्जा को कौन से नाम से जानते हैं? भूतापीय ऊर्जा के नाम। आपको पता है कि पृथ्वी के अंदर जो है ना, पृथ्वी का जो कोर है वो पूरी तरह मेटल वहाँ पे पिघला हुआ है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो वो जब गर्मी बढ़ने लगती है तो कहीं कहीं ज्वालामुखी उद्गार होता है, ज्वालामुखी विस्फोट होता है और उसमें क्या निकलता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में, टेम्परेचर एक तो बहुत ज़्यादा राइज हो जाता है और वहाँ से पिघला हुआ लावा निकलता है। आप सोचिए कि एकदम मेटल है वो पिघल चुका है, और मेटल को पिघलाने के लिए आपको पता होगा कि कितना ज़्यादा जो है, कितना ज़्यादा गर्म होने के बाद जो है लोहा और को जो भी मेटल होता है, धातु होता है, वो पिघलता है। तो सोचिए कि उसमें कितना ज़्यादा ताप होता होगा और उस ताप को अगर हम ऊर्जा के रूप में यूज़ कर सके तो कितनी बढ़िया बात हो सकती है, ठीक है। इस ऊर्जा को अब एक प्रमुख ऊर्जा स्रोत के रूप में माना जा रहा है, जिसे एक वैकल्पिक स्रोत के रूप में विकसित किया जा रहा है कि बाकी सौर ऊर्जा और बाकी सारी चीज़ें तो विकसित हो रही है, लेकिन इसके साथ ही क्यों ना ये वैकल्पिक स्रोत के रूप में इसको भी हम विकसित करें। मध्यकाल से ही गर्म स्रोतों एवं गीजरों का उपयोग होता आ रहा है। भारत में भूतापीय ऊर्जा संयंत्र हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में अधिकृत किया जा चुका है। तो काफ़ी फेमस भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र जो है हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में अधिकृत किया जा चुका है। अब आते हैं ऊपर जैव ऊर्जा।
छोटा सा ये भी पढ़ लेते हैं। भूमिगत ताप का उपयोग पहले का सफल प्रयास 1890 में बोइजे शहर इडाहो यूएसए में हुआ था, जहां आसपास के भवनों को ताप देने के लिए गर्म जल के पाइपों का जाल तंत्र बनाया गया था। यह संयंत्र अभी भी काम कर रहा है। तो सबसे पहले जो कोशिश हुई थी वो कहाँ हुई थी? इडाहो यूएसए में हुई थी। कब हुई थी? 1890 में हुई थी। कौन से शहर में हुई थी? बोइजे शहर में हुई थी, ठीक है। और ये अभी भी काम कर रहे हैं। जैव ऊर्जा पर आते हैं। जैव ऊर्जा उस ऊर्जा को कहा जाता है जिसे जैविक उत्पादों से प्राप्त किया जाता है, जिसमें कृषि अवशेष, नगरपालिका, औद्योगिक तथा अन्य अपशिष्ट शामिल होते हैं। इसको हम कहते हैं बायो एनर्जी। वो कहते हैं बायो एनर्जी, ठीक है, इसको हम कहते हैं बायो एनर्जी। जैव ऊर्जा उस ऊर्जा को कहा जाता है जिसे जैविक उत्पादों से प्राप्त किया जाता है, जिसमें कृषि अवशेष, नगरपालिका, औद्योगिक तथा अन्य अपशिष्ट शामिल होते हैं। जैव ऊर्जा ऊर्जा परिवर्तन का एक संभावित स्रोत है। इसे विद्युत ऊर्जा, ताप ऊर्जा तथा खाना पकाने के लिए गैस में परिवर्तित किया जा सकता है। यह अपशिष्ट एवं कूड़ा कचरा प्रक्रमित करेगा, ऊर्जा भी पैदा करेगा। तो इससे क्या होगा कि ये जो भी कृषि में जो अवशेष बच गए, कृषि करने के बाद जो खेत में बचे हुए रह जाते हैं अवशेष, नगर पालिका का जो कूड़ा कचरा हो गया और अन्य अपशिष्ट जो हो गए, वो उससे हम जैव ऊर्जा बना सकते हैं। तो ऊर्जा परिवर्तन का एक संभावित स्रोत है। इससे क्या फ़ायदा होगा? एक तो जो अपशिष्ट पदार्थ है उनका सही तरीके से उनका एक मैनेजमेंट हो जाएगा, उसको हम यूज़ कर पाएंगे, वो कम हो जाएगा, है ना। अगर कूड़ा से अगर हम बिजली बना रहे हैं तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, सारा कूड़ा का भंडार यूज़ हो जाएगा, है ना। तो इससे विद्युत ऊर्जा, ताप ऊर्जा और खाना बनाने के लिए गैस में परिवर्तित किया जा सकता है। मोदी जी एक बार बोले थे कि नाली के पानी से नाली, नाली के उससे बायोगैस और सॉरी हाँ जैव ऊर्जा उत्पन्न करके बायोगैस से जो है चाय बनाई जा रही थी, तो उस पर बहुत मजाक बनाया गया था, ठीक है। बट चीज़ यही थी, जैव ऊर्जा के बारे में वो बात कर रहे थे। तो कभी कभी लोग समझते नहीं है, सीधा विरोध कर देते हैं, क्योंकि जानकारी नहीं होती, जानकारी का अभाव होता है, ठीक है। आप लोग ऐसी गलती नहीं करेंगे, आज के बाद तो कम से कम नहीं करेंगे, क्योंकि आप पढ़ रहे हैं कि बायो एनर्जी एक्चुअली में एक अच्छी चीज़ है, इसको यूज़ किया जा सकता है। तो इसे विद्युत ऊर्जा, ताप ऊर्जा और खाना पकाने के लिए गैस में परिवर्तित किया जा सकता है। यह अपशिष्ट एवं कूड़ा कचरा को प्रक्रमित करेगा और ऊर्जा भी पैदा करेगा, तो दोनों तरफ से मतलब फ़ायदा है। यह विकासशील देशों के ग्रामीण क्षेत्रों के आर्थिक जीवन को भी बेहतर बनाएगा तथा पर्यावरण प्रदूषण को क्या करेगा, घटाएगा, उसकी आत्मनिर्भरता बढ़ाएगा और जलाऊ लकड़ी पर दबाव कम करेगा। लकड़ी का भी, लकड़ी को भी बचाना जरूरी है भाई। अगर सारे वन काट दिए जाएंगे तो एक इम्बैलेंस उत्पन्न हो जाएगा। आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग जैसी चीज़ें हो रही हैं, तो इसमें कभी बारिश नहीं हो रही है, कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, तो पेड़ पौधे जो काटे जा रहे हैं इसका असर तो पड़ेगा। एक तो जनसंख्या बढ़ती जा रही है, तो जनसंख्या को रखने के लिए पेड़ पौधे चाहिए, घर बनाने के लिए जंगल ही तो काटे जाएंगे, नई ज़मीन नहीं रहेगी तो। तो लकड़ी पर भी दबाव कम करेगा जो बायोगैस है वो। नगर पालिका कचरे को ऊर्जा में बदलने वाली ऐसी ही एक परियोजना नई दिल्ली के ओखला में स्थित है कि नगर पालिका के कचरे से ऊर्जा उत्पन्न होती है और ऐसी एक व्यवस्था नई दिल्ली के ओखला में स्थित है। अब आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, खनिज संसाधनों का संरक्षण बहुत ज़रूरी है भैया। खनिज संसाधनों का संरक्षण अगर नहीं किया जाए तो आने वाले समय में क्या स्थिति होगी आप समझ सकते हैं। सारे पेट्रोल की गाड़ियाँ बंद हो जाएंगी जब खनिज बचेगा ही नहीं तो पेट्रोलियम कोयला वगैरह जब ख़त्म हो गया तो सोच सकते हैं, कोयला ख़त्म हो गया तो अगर हम पूरी तरह नवीकरणीय ऊर्जा पर शिफ्ट नहीं हो गए तो कोयला से जो बिजली मिलती है, अभी हमको जितनी बिजली मिलती है समझ लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा सबसे ज़्यादा कोयले से ही मिलती है। बीच में खबर आई थी कि कोयले के भंडार कम हो गए हैं तो बिजली कम आनी शुरू हो गई थी, तो समझ रहे हैं, अगर ख़त्म ही हो गया तो फिर क्या स्थिति होगी। तो सतत पोषणीय विकास, इसके बारे में मैंने बताया था, सतत लगातार पोषणीय मतलब पोषण हो सके, काम चल सके, और विकास, विकास अगर सतत पोषणीय ना हो तो उस विकास का कोई काम नहीं है। आप लाख विकास कर लीजिए, लेकिन आप सारे खनिज संसाधनों और सारी चीज़ों का दोहन करके अगर विकास कर दिए तो आने वाले समय के लिए क्या बचाएंगे आप। तो विकास ऐसा होना चाहिए कि लगातार विकास होते रहिए, नहीं कि आप अपना विकास पूरा कर लिए और भविष्य के बारे में सोचे ही नहीं। ये गलत बात है और ये विकास कोई विकास कहा ही नहीं जाएगा अगर वो सतत और पोषणीय नहीं हो। मतलब कहता है ना पोसाता नहीं है, हमको नहीं पोसाएगा, तो पोसाना चाहिए। ये पोषणीय वही चीज़ है कि विकास ऐसा हो कि विकास पोसाना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम अपना विकास तो कर लिए, आने वाली पीढ़ियाँ हमारी भूखे मर रही हैं, हमको गली आ रही हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो सतत पोषणीय विकास की चुनौती के लिए आर्थिक विकास की चाह का पर्यावरणीय मुद्दों से समन्वय आवश्यक है। तो आर्थिक विकास और पर्यावरणीय मुद्दों से समन्वय ये आवश्यक है। ये पिछले एक और चैप्टर में इसके बारे में बात की गई थी कि विकास वैसा ही होना चाहिए कि पर्यावरण का नुकसान ना हो भैया, ठीक है। संसाधन उपयोग के परंपरागत तरीकों के परिणाम स्वरूप बड़ी मात्रा में अपशिष्ट के साथ साथ अन्य पर्यावरणीय समस्याएं भी पैदा होती है। अतएव सतत सतत पोषणीय विकास भावी पीढ़ियों के लिए संसाधनों के संरक्षण का आवाहन करता है। तो सतत पोषणीय विकास ये कहता है कि आने वाले पीढ़ियों के लिए संसाधनों का संरक्षण कीजिए भाई। संसाधनों का संरक्षण अत्यंत आवश्यक है। इसके लिए ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत कौन कौन से हैं? वैकल्पिक स्रोत, नवीकरणीय स्रोत कौन कौन से हैं? सौर ऊर्जा, पवन, तरंग की ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा आदि ऊर्जा असमाप्य स्रोत है, तो इनको यूज कीजिए। और जो जीवाश्म ईंधनों पर आधारित, जीवाश्म स्रोतों पर आधारित जो ऊर्जा है उसका उपयोग करना कम कीजिए, जैसे कोयला, पेट्रोलियम इत्यादि का, ठीक है। धात्विक खनिजों के मामले में छाजन धातुओं का उपयोग धातुओं के पुनर्चक्रण से संभव होगा। तांबा, सीसा और जस्ते जैसी धातुओं में जिनमें भारत के भंडार अपर्याप्त है, छाजन स्क्रैप का प्रयोग विशेष रूप से सार्थक है। स्क्रैप मतलब जो कटा छटा हुआ बचता है ना लोहे के उपयोग के बाद, जैसे लोहा तांबा का कोई काम हो रहा है तो कटिंग वगैरह होता है, तो जो स्क्रैप बच गया या उसके अलावे जो ख़त्म हो गया है, जो लोग वो ख़राब हो चुके हैं, लोग उसको छोड़ चुके हैं, स्क्रैप बन चुका है, उसको वापस गला के उसको यूज़ करना, ठीक है। हर साल बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो ख़राब हो जाती है तो उसको लोग ऐसे फेंक देते हैं, तो उसमें से धातु को निकाल के जो स्क्रैप, स्क्रैप का मतलब होता है कबाड़, ठीक है, तो उस, उस, उस स्क्रैप का विशेष रूप से सार्थक यूज करके उसको हम वापस ऊर्जा के रूप में यूज कर सकते हैं। अत्यल्प धातु जो बहुत का अत-, अति जोड़ अल्प, ये अत्यल्प बना हुआ है, तो अत्यल्प धातुओं के लिए प्रतिस्थापन का उपयोग भी उनकी खपत को घटा सकता है। सामरिक और अत्यल्प खनिजों के निर्यात को भी घटाना चाहिए ताकि वर्तमान आरक्षित भंडारों का लंबे समय तक प्रयोग किया जा सके। तो सामरिक और जो बहुत कम बचे हैं, सामरिक मतलब, अ, सेना से रिलेटेड, हथियारों से रिलेटेड, रक्षा से रिलेटेड, तो सामरिक खन-, अ, सामरिक, अ, जो खनिज है जिनका उपयोग हथियारों के रूप में हो सकता है, जैसे कि क्या उदाहरण के तौर पर प्लूटोनियम, उससे परमाणु बम बनते हैं, ठीक है। तो ये और जो अत्यल्प खनिज जो बहुत कम बचे हुए हैं, तो इनके निर्यात यानी विदेश को बेचने पर भी प्रतिबंध लगाना चाहिए, थोड़ा कम भेजना चाहिए, प्रतिबंध तो सही वर्ड नहीं होगा, कम करना चाहिए निर्यात को, ताकि उसके वर्तमान आरक्षित भंडारों का लंबे समय तक हम प्रयोग कर सकें। तो वही बात हो जाएगी ना कि हमारे पास है ही नहीं है, हम विदेश को बेच रहे हैं, ठीक है। तो ये इन तरीकों से हम जो है खनिज संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये चैप्टर आज हो गया है ख़त्म आपका। ये चैप्टर में समझने लायक जितनी बातें थी लगभग सारी समझा दी गई है, और इस चैप्टर में समझने लायक बातें थोड़ी कम है, रटने लायक बातें थोड़ी ज़्यादा है भाई। तो जितना इस चैप्टर को पढ़ा दिया गया है एक बार, इसको आप लोग वापस एक बार पढ़ेंगे और इसमें से नोट्स बनाएंगे कि कौन सी ऊर्जा कहाँ मिलती है भाई, कौन सा खनिज कहाँ मिलता है, कौन सा लोह, लोहा वगैरह कहाँ मिलता है, सोना कहाँ मिलता है, कोयला कहाँ मिलता है। इसका एक चार्ट आप लोग सारे लोग बना लेंगे और उसको देखते रहेंगे। एक दिन में याद नहीं होगा, देखते रहेंगे देखते रहेंगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही रहेगा, फिर आगे मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। और आपको पता है चैप्टर ख़त्म होने के बाद क्या करना है, इसमें से ऑब्जेक्टिव निकालना है, और बाकी सारे स्टूडेंट्स को तो पता ही है कैसे क्या करना होता है, बाहर चैप्टर के बाद बताना तो ज़रूरी है नहीं, है ना, ठीक है। तो ये चैप्टर यहाँ से ख़त्म होता है, आप लोग इसको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।